हाय एवरीवन, आप सबका स्वागत है CODE4EDUCATION में। ये है आपका पार्ट टू गाइस। पार्ट वन में हमने कवर करा था आपका होम पेजेस। होम पेजेस के अंदर पूरा सेटअप इस पूरे टेम्पलेट के अंदर, क्योंकि इसके अंदर हम बनाने वाले हैं जो आपका Multipage Website बना रहे हैं हम using HTML, CSS, JavaScript and Bootstrap 5। So हमने होम पेज के अंदर के आपके दो सेक्शंस कवर कर लेते हैं, आप एक आपका हेडर एंड आपका सेकंड आपका यहाँ पे बैनर। ओके, पूरा मोबाइल रिस्पॉन्सिव हमने इसके अंदर कवर कर लिया है। अगर आपने नहीं देखा तो ये वीडियो आपको नहीं समझ में आएगी, आप जाएं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिलेगा, वहां जाके देखें। देखने के बाद आप दोबारा यहाँ पे आके इसको कंटिन्यू कर सकते हैं। ओके, तो चलिए यहाँ पे कंटिन्यू करते हैं इस चीज को। तो यहाँ पे अब हमें बनाना है नेक्स्ट सेक्शन। तो नेक्स्ट सेक्शन कौन सा है हमारा बैनर के नीचे, ये है हमारे फीचर कार्ड। ओके, इन कार्ड को बनाना है हमें। तो यहाँ चलते हैं अपने कार्ड्स को बनाने के लिए। तो यहाँ अपने एडिटर पे आते हैं। एडिटर पे आने के बाद में सबसे पहले आपको यहाँ पे लेना है क्या, सेक्शन। ठीक है, एक क्लास ले लेनी है आपको। क्लास का नाम मैं यहाँ पे दे देता हूं आपको फीचर करके। ओके, ये देखिए फीचर सेक्शन, ये चीज मैंने दे दी। इसके बाद में मैं यहाँ पे क्या करूंगा, एक डिव लूंगा। डिव लेने के बाद में आपका कंटेनर आएगा जो कि Bootstrap की क्लास है, ध्यान रखिएगा। मैं थोड़ा सा ऊपर कर लेता हूं इसे। एंड यहाँ पे मैं लूंगा आपका रो। ओके, रो लेने के बाद में अब आपका यहाँ पे क्लास आएगी और क्लास में हम यहाँ पे क्या मेंशन करेंगे, कॉल सिक्स, इट मींस कि सिक्स पे होना चाहिए ये, col L G three, okay, and M B five, ये स्पेसिंग से रिलेटेड। ओके, इसके बाद हम बनाएंगे यहाँ पे नेक्स्ट, इसके अंदर कार्ड क्लास मिलती है हमें Bootstrap में वो, एंड इसी के साथ में एक कुछ क्लासेस हमारी होंगी जिसका नाम हम रखेंगे फीचर बॉक्स करके, फर्स्ट थिंग। एंड सेकंड यहाँ पे एक और डिव होगा आपका टेक्स्ट सेंटर करके, जिससे सारा का सारा कंटेंट हमारा सेंटर में होगा। फिर दो सेपरेट डिव लेने होंगे हमें। तो पहला सेपरेट डिव में हम क्या करेंगे, फीचर्स आइकन करके, जो आपको वहां पे दिख रहा था ना आइकन, वो ऐसे ही आएगा आपका, एंड बॉर्डर, ये नाम है पूरा का पूरा आपकी क्लास का। फिर इसके अंदर आपकी एक और डिव आएगा, इस डिव में हम क्या करेंगे, फीचर्स आइकन, ये देखिए ये चीज हो गई। यहां पे हमें क्या करना है, इमेजेस को लोड कराना होगा। तो हम क्या करेंगे, image S R C images slash slash के बाद में हम क्या करेंगे, feature icon, okay, U I chart S V G, ये मेरे पास में ऑलरेडी है, इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, अगर आपने डाउनलोड नहीं करा तो वहां जाके डाउनलोड कर लें, सब कुछ आपको मिल जाएगा। ओके, अब इसके बाद में क्या करना है, ये तो हो गया हमारा बॉर्डर के लिए। इसके बाद में नेक्स्ट हमारा क्या होगा, इसके अंदर टेक्स्ट आना है आपका। तो मैं यहाँ क्या करूंगा, आपका फीचर्स टेक्स्ट करके मैं यहाँ पे एक बना लूंगा आपका, ये देखिए, ठीक है। एंड इसके ऊपर जो टेक्स्ट आएगा वो नोटपैड पे ऑलरेडी अवेलेबल है मेरे पे, तो मैं क्या करूंगा, कॉपी कर लूंगा यहाँ से, जैसे मैंने प्रीवियस वाले में आपको बताया था कि कुछ कंटेंट्स हमारे पास में ऑलरेडी रहते हैं, वही चीज मैं यहाँ पे इसको कॉपी पेस्ट कर रहा हूँ। तो यहाँ करूंगा इसको सेव। सेव करने के बाद यहाँ चलेंगे, यहाँ पे आएंगे, तो यहाँ पे आने के बाद देखेंगे तो आइकन कुछ इस तरीके से दिख रहा है और जो टेक्स्ट है आपका कुछ यहाँ पे व्हाइट है, तो व्हाइट बैकग्राउंड की वजह से ऐसा दिख रहा है। ओके, तो अभी क्या करते हैं, पहले और भी जितने भी कार्ड चाहिए वो बना लेते हैं यहाँ पे। तो मैं यहाँ क्या करता हूँ, करता हूँ कॉपी कॉपी करने के बाद में थ्री टाइम्स इसे पेस्ट कर लेंगे। तो मैंने यहाँ पे थ्री टाइम्स पेस्ट कर लिया, ऊपर चलेंगे वापस। एंड वापस आने के बाद में यहाँ पे कुछ चीजें चेंज होंगी। सबसे पहले तो इमेज चेंज होंगी आपकी, इमेज यहाँ पे दूसरी वाली आएगी। तो यहाँ पे हमें कौन सी इमेज चाहिए, यहाँ पे लोडेड वाली चाहिए। देखिए लोडेड वाली आपकी ट्रक लोडेड वाली आ गई। एंड यहाँ पे आपका टेक्स्ट भी चेंज होगा, तो टेक्स्ट के लिए मेरे को यहाँ पे शिपिंग वाला टेक्स्ट चाहिए होगा, तो मैं यहाँ पे इसको कॉपी पेस्ट कर दूंगा। ओके, इसके बाद में नीचे जो है हमारा तीसरे नंबर की इमेज के लिए भी चीजें चेंज होंगी। तो यहाँ पे अब क्या करना है हमें, इमेजेस पे हम यहाँ कर देंगे आपका, ये देखिए, ओके। एंड यहाँ पे भी टेक्स्ट चाहिए तो ये भी हमारे पास में नोटपैड पे है, हम करेंगे यहाँ से कॉपी, यहाँ कर दूंगा मैं पेस्ट। सो मैंने यहाँ पे लेमन वाली एसवीजी को ले लिया। अब मैं क्या करूंगा, यहाँ से टेक्स्ट ले लूंगा लास्ट वाला। ओके, ये देखिए मैं इसको करूंगा कॉपी एंड मैं यहाँ पे आ जाऊंगा, यहाँ कर दूंगा पेस्ट। ठीक है, तो मैंने चारों के चारों डिव्स पे आपका कंटेंट चेंज हो गया है। यहाँ चलेंगे, यहाँ आने के बाद देखेंगे तो देखिए आपकी यहाँ पे एसवीजी कुछ बड़ी है, तो आपको कुछ इस तरीके से यहाँ पे दिख भी रही है। ठीक है, तो ये हमारा क्या था, ये था हमारा HTML, किसका, फीचर वाले बॉक्स का। अब हमें क्या करना होगा, अब हमें अब हमें इसको डिजाइन करना होगा। तो हम क्या करेंगे, अब चलेंगे यहाँ पे ऊपर, यहाँ पे जो मैंने लिया है इसको करूंगा मैं कॉपी। कॉपी करने के बाद यहाँ पे आएंगे CSS वाली फाइल में, करेंगे कॉपी पेस्ट एंड then इसके बाद में आपका फीचर्स बॉक्स करके जो हमने क्लास ली है उसको लेंगे पहले तो। बैकग्राउंड कलर जो होगा आपका ट्रांसपेरेंट होगा, बॉर्डर लेंगे हम 0.15 rem। Okay, मैंने प्रीवियस वाले में आपको ऑलरेडी पढ़ा रखा था कि 1 rem means 10 पिक्सल है हमारा यहाँ पे अभी, एंड यहाँ पे आपका लाइट कलर। ओके, ये चीज हो गया आपका। इसके बाद लेंगे हम पैडिंग 8 rem का टॉप एंड बॉटम से। फिर होगा आपका यहाँ पे ट्रांजिशन ऑल 0.3s। इतनी चीज को करूंगा मैं सेव, एंड सेव करने के बाद यहाँ चलूं तो यहाँ पे आपको थोड़ा सा देखिए आपको स्पेस देखने को मिला होगा। अब इसके बाद क्या करना है, नेक्स्ट नेक्स्ट क्लास कौन सी होने वाली है, यहाँ चलते हैं। यहाँ पे अब करेंगे हम फीचर ये बॉर्डर वाली क्लास को, ठीक है, क्योंकि क्योंकि कॉमन क्लास हमने ही बनाई है। कॉमन क्लास का यही बेनिफिट होता है कि लाइक कि एक जगह आप लिखेंगे तो वो सारे के सारे डिव्स पे सेम काम करेगी। ओके, तो यहाँ पे बैकग्राउंड कलर ले रहा हूं मैं। फिर मैं क्या करूंगा, यहाँ पे ट्रांसपेरेंट कर दूंगा, हमें नहीं चाहिए कलर वहां पे। बॉर्डर रेडियस होगा आपका यहाँ पे 50%। ओके, इसके बाद होगा आपका बॉर्डर। बॉर्डर में हम क्या करेंगे, 0.2 rem solid where, where में हम क्या करेंगे, यहाँ पे लाइट कलर कर देंगे, ये देखिए। फिर पैडिंग होगा हमारा यहाँ पे, पैडिंग में rem होगा 1.3 एंड डिस्प्ले इनलाइन ब्लॉक होगा, ब्लॉक नहीं होगा केवल। ये चीज हमने यहाँ पे मेंशन कर दी। इतनी चीज को करूंगा सेव, एंड सेव करने के बाद यहाँ चलेंगे तो यहाँ पे आपको कुछ इस तरीके से ये देखने को मिलेगा। ओके, अब क्या करना है हमें, अब यहाँ चलेंगे हम। नेक्स्ट हमारा क्या था, हमारा आइकन था। ओके, ये फीचर आइकन करके है ना, इसको लेना है। सो यहाँ पे लिखेंगे आप फीचर सेक्शन, ठीक है। देन इसके बाद में आपका फीचर बॉक्स आएगा जो हमने वो भी ऊपर लिया था वो, एंड देन ये हमारी क्लास। ओके, इस चीज के बाद में हम क्या करेंगे, हाइट लेंगे सिक्स पॉइंट, ठीक है, ये देखिए, एंड विड्थ भी आपकी सेम होने वाली है ये देखिए बैकग्राउंड कलर लेंगे हम यहाँ पे, बैकग्राउंड लिया, वेर लिया, लाइट कलर ले लेंगे जो कि हमारे वेरिएबल्स ऑलरेडी बने हुए हैं। मार्जिन ऑटो करेंगे जिससे कि सेंटर में रहे वो। बॉर्डर रेडियस होगा आपका यहाँ पे 50% का। इसके बाद आएगा आपका डिस्प्ले, डिस्प्ले फ्लैक्स लेंगे यहाँ पे क्योंकि हमें वो थोड़ा सा सेंटर में चाहिए अलाइनमेंट्स में वो, तो यहाँ पे होगा आपका align item centre, justify content centre भी होगा आपका। इतनी चीज को करूंगा मैं सेव, सेव करके चलेंगे यहाँ पे, तो यहाँ पे आपको ये कुछ इस तरीके से देखने को दिखेगा। ओके, अब क्या करना होगा आपको, यहाँ पे आएंगे, यहाँ पे आने के बाद में इसके अंदर इमेज टैग लिया है हमने। ओके, तो अब क्या करेंगे, डायरेक्ट इमेज टैग को लेंगे, इसके बाद में उसकी विड्थ लेंगे हम 3.7 आरईएम कर देंगे। इतनी चीज को करूंगा सेव, सेव करने के बाद यहाँ चलेंगे तो देखिए यहाँ पे आपको छोटा दिख भी रहा होगा। इट मींस पहले आपका यहाँ पे border, it means circle, then उसके बाद में आपका यहाँ पे बैकग्राउंड कलर के साथ में सर्कल, फिर इमेज, ये तीन चीज हमने यहाँ पे बना ली। अब इसके बाद में क्या करना है, इसके बाद में आपको फीचर सेक्शन लेना है, देन इसके बाद में आपका फीचर बॉक्स। ओके, बॉक्स के बाद में यहाँ पे एच एच थ्री लिया है हमने। ओके, एच थ्री पे आप क्या करेंगे, यहाँ पे मार्जिन टॉप लेंगे और वो होगा आपका 1.25। ये देखिए, इसके बाद में आप कलर लेंगे, वेर लेंगे, प्राइमरी जो टेक्स्ट हमने बना रखा था ना वो हम यहाँ पे वेरिएबल ले लेंगे, करेंगे सेव करेंगे इसके बाद में यहाँ पे, एंड यहाँ देखेंगे तो देखिए आपको देखने को दिख रहा है, इट मींस कि जो बॉक्स हम बना रहे थे ना फीचर्स वाला, वो यहाँ पे बन चुका है। ओके, अब इसके अंदर और भी दो तीन चीजें करनी है वो देख लेते हैं। एंड यहाँ कॉपी करने के बाद में इस पे करेंगे होवर। जब आपका फीचर बॉक्स के ऊपर होवर होगा ना, तब आपको क्या चाहिए, बैकग्राउंड कलर, वेर, वेर के बाद में प्राइमरी, प्राइमरी कलर आएगा आपका। ओके, ये वेरिएबल हमने कौन सा बना रखा था बैकग्राउंड के लिए, एक बार चलते हैं यहाँ पे। यहाँ पे हमने ये टेक्स्ट के लिए बना रखा था। ओके, ये हमने टेक्स्ट के लिए बना रखा था और यहाँ पे हमने डार्क कलर करके यहाँ पे ये चीज बना रखी है। अब यही चीज हमें बैकग्राउंड में चाहिए, तो हम क्या करेंगे, इसको करूंगा मैं कॉपी, यहां करूंगा पेस्ट, एंड पेस्ट करने के बाद में बीजी डार्क कलर कर देंगे हम, जिससे कि हम इस वेरिएबल को यूज कर सके बैकग्राउंड्स के अंदर। वापस चलेंगे हम नीचे, नीचे आने के बाद में आप क्या करेंगे, यहाँ पे हम इस वेरिएबल को रिमूव करेंगे जो हमने लिखा, यहाँ पे इस कलर को कर देंगे यूज। ओके, इसके साथ में हम क्या करेंगे, बॉर्डर कलर में भी सेम यही चीज करेंगे। ये देखिए, करूंगा मैं सेव, एंड सेव करने के बाद यहां चलूंगा तो देखिए आपको दिख रहा है होवर इफेक्ट आपका आ चुका है। बट अभी भी कुछ चीजें यहाँ पे नहीं चल रही हैं, जैसे कि आपका यहाँ पे आएंगे, अब यहाँ पे फीचर्स सेक्शन लेंगे, अगेन बॉक्स लेंगे आप, इस बॉक्स पे जैसी होवर होगा ना तो आपका H3 जो मिलता है ना आपको, उस H3 का आपका कलर चेंज हो जाना चाहिए। ये देखिए, तो यहां पे मैं क्या करूंगा, टेक्स्ट आपका व्हाइट, इतनी चीज को करा मैंने। इसके साथ में एक चीज और होगी आपकी, यहाँ पे फीचर बॉक्स होगा ना जो आपका, ये देखिए, ओके, इस पे अगर होवर होगा तो आपका फीचर आइकन बॉर्डर करके जो हमने क्लास ली थी ना आपकी, उस पे भी कुछ चीजें चलनी चाहिए। देखिए क्या बॉर्डर कलर लेंगे हम, बॉर्डर कलर में हमारे पास में ग्रीन कलर से रिलेटेड है सेकेंडरी। ओके, इस चीज को मैं यहां करूंगा सेव, चलूंगा मैं यहां पे, यहां पे आने के बाद देखेंगे तो देखिए आपको दिख रहा है होवर करते ही सबसे पहले आपका बैकग्राउंड फिल हो रहा है, टेक्स्ट का कलर चेंज हो रहा है एंड इमेज के चारों तरफ जो सर्कल दिया था हमने बॉर्डर का, वो भी आपका कलर चेंज हो रहा है, ये देखिए। तो ये चीज हमने यहाँ पे बना ली। अब इस चीज को करते हैं रिस्पॉन्सिव टेस्ट। तो यहां करेंगे इसको इंस्पेक्ट, इंस्पेक्ट करने के बाद में इसको लेके चलेंगे। देखें सबसे पहले आपको कुछ इस तरीके से दिख रहा है, इसको करेंगे यहाँ पे देखिए रिस्पॉन्सिव, यहाँ पे दो दो के कार्ड आ गए आपके, और छोटा करेंगे ये देखिए, और ये देखिए, ओके, इट मींस कि ये सेक्शन भी आपका डन हो चुका है, जो कि हमारा फीचर कार्ड वाला सेक्शन था। ओके, अब इसके बाद में अब क्या, अब इसके बाद में यहां देख लेते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट है आपका यहाँ पे अबाउट, ठीक है, छोटा सा जो ब्रीफ देना होता है ना हमें होम पेज के ऊपर अबाउट का, वो सेक्शन है यहाँ पे। इस सेक्शन को कैसे बनाना है, तो यहाँ चलेंगे अपने एडिटर में। एडिटर में आने के बाद में मैं इसको करूंगा कमेंट्स, इट मींस कि मिनिमाइज, और यहां से करेंगे इसको स्टार्ट सेक्शन क्लास। क्लास में हम करेंगे आपका लैंडिंग अबाउट सेक्शन नाम से हम इसे बना लेंगे यहाँ पे, क्योंकि होम पेज पे ही रहने वाले हैं, क्योंकि हम अबाउट का एक अलग से पेज भी बनाएंगे गाइस। ओके, एंड इसके बाद है आपका यहाँ पे कंटेनर। इस कंटेनर के बाद में यहाँ पे क्या करेंगे, रो लेंगे हम अलाइन, ये सब Bootstrap की क्लास है, ऑलरेडी पढ़ा रखा है मैंने आपको सीरीज में, उसमें यहाँ पे अलाइन आइटम सेंटर। इसके बाद क्या करना है आपको, क्लास लेना है आपको, कॉल एक्सल 5 होगा आपका, कॉल एल जी पे जाके 6 हो जाना चाहिए, एस एम पे 8 रहेगा आपका। ओके, ये चीज होगी। इसके बाद में आपको क्या करना है, यहाँ पे इसके अंदर कंटेंट रखना है, तो वो कंटेंट हमारे पास में नोटपैड पे ऑलरेडी है, तो हम क्या करेंगे, यहाँ से इसको करेंगे कॉपी, कॉपी करने के बाद यहाँ कर देंगे पेस्ट, ठीक है, ये देखिए पेस्ट करा हमने। पेस्ट करने के बाद में यहाँ पे एक डिव लेना है, डिव पे क्लास होगी आपकी अबाउट कंटेंट करके, देन उसके बाद आपका एच टू, फिर उसके बाद एक और डिव होगा आपका अबाउट डिटेल, फिर पी होने वाला है, पी के ऊपर मैंने यहाँ पे बोल्ड की क्लास लगा रखी है जो कि Bootstrap 5 हमें देता है, फिर इसके बाद है पी, फिर पी, फिर आपका एंकर जो कि हमारा मेन बीटन होने वाला है ना, जो कि हमने प्रीवियस वाले वीडियो में बनाया था, वही हम यूज करेंगे सब पे। ओके, इतनी चीज को करूंगा मैं सेव, एंड सेव करने के बाद चलेंगे यहाँ पे, तो यहाँ पे आएंगे तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा, देखिए प्री डिफाइंड CSS जो क्लासेस बनाई थी ना हमने प्रीवियस वाली वीडियो में, वो कितनी हेल्पफुल है अब हमारे लिए, क्योंकि अब हमें लिखने की नीड ही नहीं है, जो चीजें ऑलरेडी बनी रखी हैं वो यहाँ पे आपकी बनती हुई जाएंगी अब। तो यहाँ पे आपका देखिए टाइटल आ गया, फिर ये जो बोल्ड कर रखा है वो पैराग्राफ बटन आपका। ओके, अब यहाँ पे कुछ चीजें चेंज करनी होंगी हमें, जैसे कि क्या, तो इसके ऊपर लिखनी है हमें CSS, तो हम क्या करेंगे यहाँ से ऊपर चलेंगे, पहले इसको लूंगा मैं करूंगा कॉपी, कॉपी करने के बाद अबाउट वाले सेक्शन में आएंगे। ओके, मैं पेस्ट कर लेता हूं पहले यहाँ पे बैकग्राउंड। बैकग्राउंड में क्या करेंगे हम, यूआरएल लेंगे। तो यूआरएल में हमारे पास में जो इमेजेस है ना, वो डायरेक्टरी हमारी इमेजेस के अंदर है, तो मैं वहां पे लूंगा अबाउट। ओके, अबाउट में हमारा अबाउट बैनर करके यहाँ पे रखा हुआ है, इसको लेंगे। फिर इसके बाद आएगा आपका साइज जो कि कवर होने वाला है, बैकग्राउंड रिपीट होगा आपका नो रिपीट में, पोजीशन आएगी आपकी यहाँ पे सेंटर। ये देखिए इतनी चीज करी, बट इसके साथ में एक चीज और देनी होगी आपको जो है पैडिंग टॉप एंड बॉटम से एंड लेफ्ट एंड राइट से जीरो। इतनी चीज को मैं करूंगा सेव, एंड सेव करने के बाद यहां चलूं तो यहां पे आपको दिखाऊं तो देखिए आपको देखने को मिल रहा है कि जिस तरीके से यहाँ पे इमेज थी हमारी उस तरीके से हमने यहाँ पे कंटेंट को सेट करा। हमें इमेज के लिए हमने कोई डिव नहीं लिया, हमने पूरे के पूरे डिव पे उस इमेज को यहाँ पे यूज करा है। ओके, अब इसके बाद में क्या करना है आपको, यहां से मैं इसको करूंगा क्लास को कॉपी, फिर इसके अंदर जो पी है ना आपका उसको थोड़ा सा चेंज करना है उसके कलर को, तो क्या करेंगे वेर लेंगे प्राइमरी टेक्स्ट करके हमारे पास में जो वेरिएबल है कलर का टेक्स्ट वाला, उसको लेने के बाद में मार्जिन टू आर एम का कर देंगे। ये देखिए इतनी चीज को करूंगा मैं सेव, एंड सेव करने के बाद आपको यहां पे दिखाऊंगा तो देखिए ओके, तो बटन तो आपको किससे मिल रहा है, आपको मेन बीटीएन से ही, टेक्स्ट आपको विजिबल हो रहा है, टाइटल के लिए बना लिया हमने यहाँ पे और इमेज आ चुकी है हमारी। ओके, इतनी चीज को क्या करना होगा, हमें रिस्पॉन्सिव देखना होगा कि रिस्पॉन्सिव बना कि नहीं, तो यहां करेंगे इसको इंस्पेक्ट, चलेंगे रिस्पॉन्सिव के लिए। देखिए कुछ इस तरीके से दिख रहा है आपको पहले यहाँ पे, यहाँ पे चलेंगे और देखिए छोटा करते हुए चलेंगे, ये देखिए आपको दिख रहा है, और थोड़ा छोटा, ये देखिए ओके, यहाँ पे आपको विजिबल हो रहा है, ये देखिए ओके। इसके बाद यहाँ पे भी यही चीज सेक्शन था और यहाँ पे भी ये वाला सेक्शन है। ओके, अगर मैं आपको एक चीज और दिखाऊं कि रिस्पॉन्सिव वाली फाइल में जो प्रीवियस वाली वीडियो मैंने आपको बताया था, तो यहाँ पे देखिए आपका ये वाली मीडिया क्वेरी डन है ऑलरेडी। ओके, इसके बाद में 991 वाली मीडिया क्वेरी भी डन है आपकी, फिर है आपकी 676 मीडिया क्वेरी वो भी डन है। इसके बाद है छोटी वाली स्क्रीन के लिए मोबाइल्स के लिए वो भी आपकी डन है। इट मींस कि हमें बहुत मिनिमम CSS में काम हो रहा है हमारा। ओके, इट मींस कि रिस्पॉन्सिव करते हुए जा रहे हैं हम। ओके, तो ये वाला सेक्शन भी आपका डन हो चुका है। इसके बाद में अब क्या, अब हमें ये होम पेज पे जो हमें थोड़े से प्रोडक्ट्स जो हम दिखा रहे हैं ना अपने, इनको यहाँ पे बनाना होगा। तो कैसे, तो यहाँ चलेंगे सबसे पहले अपने एडिटर पे। एडिटर पे आने के बाद में मैं इसको करूँ मिनिमाइज, ठीक है। मिनिमाइज करने के बाद में, मिनिमाइज करने के बाद में यहाँ पे लेंगे आपका सेक्शन। ओके, ये देखिए पहले सेक्शन ले लेते हैं, सेक्शन क्लास, क्लास पे क्या करना है आपको, लैंडिंग, लैंडिंग में आपका क्या आएगा, प्रोडक्ट। ओके, प्रोडक्ट, प्रोडक्ट के बाद होगा आपका सेक्शन, जैसे हम रखते हुए चल रहे हैं वही नाम रख रहे हैं हम यहाँ पे भी। इसके बाद हम करेंगे यहाँ पे क्लास कंटेनर, ये चीज हो गई आपकी। फिर है इसके बाद में यहाँ पे क्लास रो लेनी है आपको, जस्टिफाई कंटेंट आपका यहाँ पे सेंटर आएगा, जिससे कि सब कुछ सेंटर में रहे। हम यहाँ पे टेक्स्ट सेंटर भी यूज कर सकते थे बट इसको भी यूज कर रहे हैं हम। ओके, यहाँ पे हमारे पास में है कॉल 12, ठीक है।
टेक्स्ट हमारा हमेशा सेंटर में रहेगा, P5 आपका, क्योंकि पैडिंग बॉटम से चाहिए। यहाँ पे हमारे पास में H2 है, ओके, H2 और P हमें चाहिए होंगे टाइटल के लिए, तो वो टेक्स्ट हमारे पास में ऑलरेडी है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ आएंगे, यहाँ करेंगे कॉपी, कॉपी करने के बाद यहाँ कर देंगे पेस्ट। पेस्ट करने के बाद समझिए चीजों को। तो यहाँ पे सबसे पहले जो डिव हमने लिया था वो तो रहेगा ही आपका, एक H2 लेना है हमें जिसके ऊपर आपका सेक्शन टाइटल रहेगा, जो कि मैंने प्रीवियस वाले में प्री डिफाइंड CSS में बताया था आपको, वो क्लास हम यूज कर रहे हैं। एक होगा आपका सेक्शन सब टाइटल, ये भी प्रीवियस वाले में हमने बना रखा था क्लास में, ठीक है। तो इन दोनों को यूज करने के बाद में करूंगा मैं सेव। चलेंगे यहाँ पे, यहाँ पे आने के बाद मैं अपने पेज पे चलेंगे तो यहाँ पे देखने को मिलेगा आपको कुछ इस तरीके से ये, ठीक है। तो यहाँ पे आपको दिख रहा है कि किस तरीके से टाइटल और आपका सब टाइटल यहाँ पे बन चुका है। अब इसके बाद में क्या करना है, आपको इस रो के बाहर आ जाना है, ठीक है। एक नई रो लेनी होगी आपको, MX 0 कर देंगे, स्पेस नहीं चाहिए हमें, ओके। डिव लेंगे आप यहाँ पे, मैं यहाँ पे डिव लेता हूं, क्लास लेता हूं मैं यहाँ पे कॉल LG, ठीक है। SM पे जाने के बाद में ये 6 हो जाना चाहिए और वैसे स्पेस के लिए आपके पास में 5 रहना चाहिए, ओके। इसके बाद में क्या करना है आपको, कार्ड लेना है आपको, प्रोडक्ट कार्ड करेंगे, ये चीज ले ली हमने। इसके बाद में आपको एक और डिव लेना होगा, यहां पे क्लास लेंगे, प्रोडक्ट इमेज है आपके पास में, ये प्रोडक्ट इमेज हो गई आपकी। फिर इमेज टैग लेंगे हम, SRC करेंगे, इस SRC में हम क्या करेंगे, इमेजेस को लोड करवाएंगे, ओके। प्रोडक्ट नाम का फोल्डर हमारे पास में ऑलरेडी है, तो उसके अंदर से वन बाय वन करके हम इन चीजों को लेते रहेंगे। तो यहाँ पे क्लास मिलती है हमें रिस्पॉन्सिव से रिलेटेड इमेज के लिए फ्लूइड, ओके। ये चीज हमने यहाँ मेंशन कर दी, ये हो गया हमारा इमेज। इसके बाद यहाँ पे चाहिए हमें टेक्स्ट, ओके। तो वो भी हम देख लेते हैं नोटपैड पे अवेलेबल है या नहीं। तो नोटपैड पे हमारे पास में अवेलेबल है, तो मैं क्या करूंगा, इस वाले डिव को यहां से करूंगा कॉपी, एंड कॉपी करने के बाद में मैं यहां से कर दूंगा इसको रिप्लेस, ठीक है। रिप्लेस करने के बाद में देखिए इमेज तक तो मैंने आपको बताया था कि किस तरीके से डिव लेना है आपको। इसके बाद एक और डिव लेना होगा आपको, डी फ्लेक्स लगाएंगे आप, Bootstrap की क्लास, आइटम सेंटर लगाएंगे, जस्टिफाई कंटेंट बिटवीन लगाएंगे जिससे कि स्पेस बन सके, एंड यहाँ पे आपका H3 एंड यहाँ पे स्पेन, यहाँ पे दो चीज आपको यहाँ पे दिखेगा। इसके बाद फिर डिव लेना है आपको, क्लास लेनी है, प्रोडक्ट डिटेल आएंगे आप, एंकर टैग लेंगे, एंकर टैग पे आपका मेन बीटन करके जो आपको बटन बनाना है ना वो। तो इतनी चीज को अगर मैं सेव करूं और सेव करके आपको दिखाऊं यहाँ पे, तो देखिए कुछ इस तरीके से आपको ये विजिबल हो भी रहा है अभी, ओके। इट मींस कि एक्यूरेट नहीं है, बट यहाँ पे एक डिव आपका बन चुका है। तो आपको करना क्या होगा, तो मैं करूंगा इस चीज को यहां से कॉपी, कॉपी करने के बाद में मैं यहां कर दूंगा पेस्ट, ठीक है। पेस्ट करने के बाद में सबसे पहले आपका क्या आएगा यहाँ पे, तो देखिए यहाँ पे प्रोडक्ट, यहाँ पे प्रोडक्ट 2 लिखा हुआ आ रहा है, बट हमें यहाँ पे 1 चाहिए, ठीक है। एंड यहाँ पे ऑरेंज की जगह पे अभी आपका यहाँ पे पहले वाले डिव का होगा आपका टेक्स्ट, ये देखिए ओके, इस टेक्स्ट को मैंने यहाँ पे मेंशन कर दिया, बाकी सारी चीजें सेम रहने वाली हैं। जो भी टेक्स्ट जिसका है उसके अकॉर्डिंग ही चलेंगे हम। टू इमेज यहाँ पे आएगी, तो टू इमेज के साथ में आपका यहाँ पे ऑरेंज लिखा हुआ सही है, ठीक है। तो ये वाला डिव आपका डन हो गया, दो कार्ड हो गए हमारे। तीसरे कार्ड पे चलते हैं हम। सबसे पहले हम यहाँ पे प्रोडक्ट थ्री करेंगे इसको, एंड यहाँ पे इसको क्या करना है आपको, ऑरेंज वाले को, ऑरेंज वाले को आप यहाँ पे एप्पल लिखना होगा आपको। ये देखिए डॉलर्स में सब कुछ सेम रख रहा हूँ, बटन सेम रख रहा हूँ, ध्यान रखिएगा, ठीक है। इसके बाद चलेंगे यहाँ पे, ये हो गया आपका तीसरा कार्ड। इसके बाद है फोर्थ, फोर्थ नंबर के कार्ड पे आपको क्या करना है, पहले तो इमेज चेंज करेंगे आप, फिर उसके बाद में यहाँ पे आपको ये देखिए टेक्स्ट चेंज कर देना, दैट्स इट. इतनी चीज कर दी आपने। करूंगा मैं सेव, चलेंगे यहाँ पे, यहाँ पे आने के बाद देखेंगे तो कुछ इस तरीके से आपको देखने को मिल रहा है, ओके। बट अभी करना है इसको मॉडिफिकेशन। तो यहाँ पे जो हमें क्लास मिलती है ना, इस क्लास से हम करेंगे इसके अंदर मॉडिफिकेशन। तो मैं करूंगा इसको कॉपी, तो यहाँ पे ये रहा डिजाइन, ये इस पे करूंगा मैं पेस्ट। इसके बाद सबसे पहले आपका प्रोडक्ट कार्ड, ठीक है, जो क्लास हमने रखी थी वो रख रहे हैं हम यहाँ पे। पोजीशन रिलेटिव होगा आपका यहाँ पे, ओवरफ्लो पे हम क्या करेंगे, हिडन करेंगे, एंड यहाँ पे कर्सर पॉइंटर होगा आपका। बॉर्डर क्या चाहिए हमें, ट्रांसपेरेंट चाहिए, हमें नहीं चाहिए यहाँ पे बॉर्डर दिखाना ही नहीं है, ध्यान रखिएगा। एंड जो बॉर्डर होगा हमारा यहाँ पे 0.25 rem, ठीक है, सॉलिड, उसके बाद में वेयर यहाँ पे ये, ठीक है। अब देखिए आपने क्या देखा, मैंने सबसे पहले आपको बॉर्डर बताया यहाँ पे ट्रांसपेरेंट होना चाहिए, बट मैंने बाद में उसकी प्रॉपर्टी ही दे दी। तो इट मींस कि दो प्रॉपर्टी जब एक साथ चलेगी ना, पहले तो वो ट्रांसपेरेंट करेगा, बट उसके बाद में उसको यहाँ पे कलर मिल जाएगा, तो वो चीज, तो इसका मतलब कि हमारी इस प्रॉपर्टी का यहाँ पे यूज नहीं है। इसको रिमूव करते हैं, हम यहाँ पे बॉर्डर को रख ही लेते हैं, पैडिंग लेते हैं यहाँ पे टू आर एम का रखेंगे हम, वन आर एम आपका लेफ्ट एंड राइट, ठीक है, ये चीज हो गई आपकी। इसके बाद हम देंगे यहाँ पे ट्रांजिशन ऑल 0.3s, इतनी चीज रख ली हमने। इतनी चीज को करने के बाद चलेंगे यहाँ पे, यहाँ पे आने के बाद देखेंगे तो देखिए अभी थोड़ा सा आपको स्पेस देखने को मिलेगा, बट अभी वो एक्यूरेट नहीं है। इसके बाद करेंगे कॉपी, करेंगे पेस्ट, डॉट प्रोडक्ट इमेज, इस वाले के अंदर आएंगे, देन मार्जिन बॉटम लेंगे सेवन आर एम का, ओके, और फिर आपका जो टेक्स्ट होगा वो होगा आपका सेंटर लाइन। करूंगा मैं सेव, चलेंगे यहाँ पे, यहाँ पे आने के बाद आप देखेंगे तो देखिए आपको दिख रहा है यहाँ पे कि इट मींस कि आपका यहाँ पे ना इमेज सेंटर में है, ओके। अब क्या करना होगा आपको, नेक्स्ट नेक्स्ट आएगा आपका यहाँ पे, इस वाली क्लास को मैं करूंगा कॉपी, पेस्ट करूंगा मैं, ठीक है। इसके अंदर H3 हमने ले रखा है, इस H3 का कलर चेंज करना होगा टेक्स्ट का, तो हम यहाँ पे यूज करेंगे प्राइमरी टेक्स्ट वाले को। इतनी चीज को करूंगा सेव, यहां चलेंगे, यहां पे चलने के बाद आप देखेंगे तो देखिए आपको टेक्स्ट विजिबल हो रहा है। अब इसके बाद में क्या करना होगा नेक्स्ट, अब यहाँ पे बनाएंगे एक और चीज, तो यहाँ पे मैं इसको कर लेता हूँ पेस्ट पहले, एंड इसके अंदर जो स्पैन लिया है ना हमने, उस स्पैन को भी तो करना है मॉडिफिकेशन। तो यहाँ पे फॉन्ट साइज होगा आपका 1.8 rem का पहली चीज, ठीक है। फॉन्ट वेट लेंगे आप यहाँ पे 600 का, थोड़ा बोल्ड चाहिए हमें, टेक्स्ट ट्रांसफॉर्म हमें दिखाना है यहाँ पे, तो अपर केस सारे कैपिटल होने चाहिए। कलर जो होगा हमारा यहाँ पे वेर, वेर में हमारे पास में सेकेंडरी कलर है वो वो हम यहाँ पे मेंशन कर रहे हैं। इसके बाद में मार्जिन राइट जो होगा हमारा 0.5 आरएम का होगा। टेक्स्ट डेकोरेशन यहाँ पे लाइन थ्रू होगा, ये देखिए। एंड then इसके बाद में आपका ट्रांजिशन ऑल 0.3 एस, ये चीज हमने मेंशन कर दी किसके लिए, स्पैन के लिए। इतनी चीज को करूंगा सेव एंड यहां पे आऊंगा तो यहां पे आके आपको ये चीज दिख रही होगी, देखिए। ओके, इट मींस की जो प्राइस है ना, इट मींस की वो कटेड दिख रहा होगा आपको। ऐसा ही डिजाइन मैंने यहाँ पे दिखाया था आपको, बट यहाँ पे बटन नहीं था, देखिए बटन होवर करने पे आ रहा है, बट अभी तो आपको यहाँ पे बटन विजिबल हो रहा है। तो देखिए कैसे होगा ये चीज। तो यहाँ चलेंगे अब, यहाँ पे आने के बाद में अब आपको क्या करना है, सेम क्लास लेनी होगी आपको पहले। इस क्लास के बाद में इसके अंदर आपको मिलेगी आपको प्रोडक्ट डिटेल्स करके, ठीक है, प्रोडक्ट डिटेल करके। अब ये क्लास कहाँ पे यूज करिए, वापस चलेंगे। वापस चलने के बाद में ये है हमारे यहाँ पे बटन पे, ध्यान रखिएगा, ये हमारा डिव हो गया, ठीक है। इसके बाद इसी के अंदर लास्ट वाला डिव। तो यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं अब, यहाँ पे देखिए बटन को किस तरीके से आपको सेट करना होता है जब ऐसा डिजाइन आपको बनाना होता है। तो पोजीशन, सो पोजीशन एब्सोल्युटली हमने बॉटम लेंगे, यहाँ से नेगेटिव में देंगे 22 आरईएम का, ठीक है। राइट से आपका क्या रहेगा, ये जीरो रहेगा और यही चीज आपकी लेफ्ट से भी जीरो रहेगी, ये देखिए, जैसे कि वो बॉटम में रहे। और टेक्स्ट अलाइन आपका सेंटर रहेगा, जिससे कि वो सेंटर में रहे। पैडिंग देंगे आप थोड़ा सा यहाँ पे 5 आरईएम का, 1 आरईएम का, लेफ्ट एंड राइट से। इतनी चीज को देने के बाद में बैकग्राउंड कलर को आप करेंगे यहाँ पे सेट, तो बैकग्राउंड होगा आपका यहाँ पे डार्क कलर, ओके। इसके बाद क्या करना है आपको, ट्रांजिशन ऑल 0.5 एस इजी, इतनी चीज कर देनी है। इतनी चीज करने के बाद में मैं इसको करता हूं कॉपी, क्योंकि ये अभी तो दिखेगा नहीं क्योंकि नेगेटिव में है। तो देखिए दिखेगा कैसे, इस पे जब होगा प्रोडक्ट कार्ड पे जब होवर होगा तो ये बटन देखिए किस तरीके से आपको देखने को मिलेगा। इसको मैं कर दूंगा बस बॉटम जीरो। इतनी चीज करने के बाद में मैं इसको करूंगा सेव, चलूंगा मैं यहाँ पे, यहाँ पे आने के बाद आपको दिखाऊंगा तो देखिए ऑसम, देख रहे हैं कितना इजी था ये इफेक्ट बनाना, किस तरीके से मैंने इसको लिखा, किस तरीके से मैंने आपको दिखाया, सेम। ओके, इसको रिस्पॉन्सिव टेस्ट करना है तो करेंगे यहाँ पे इंस्पेक्ट। इंस्पेक्ट करने के बाद में यहाँ पे देखेंगे इसको, अभी आपको कार्ड कुछ इस तरीके से दिख रहा है, यहाँ पे ले चलेंगे इसको, ये देखिए यहाँ पे आपके दो दो कार्ड हो गए, और थोड़ा छोटा लेके चलेंगे, ये देखिए ये है आपका। इसके बाद और छो, थोड़ा छोटा लेके चलेंगे, ये देखिए, देखिए और थोड़ा, जिस भी स्क्रीन पे आपको जाना है वहां तक आपका रिस्पॉन्स। ये चीज भी आपकी यहाँ पे रिस्पॉन्सिव हो चुकी है, जो कि हमारे प्रोडक्ट दिखाने थे होम पेज के ऊपर। ओके, इसके बाद में यहाँ पे अब नेक्स्ट क्या है आपका, ये तो कार्ड बना दिया मैंने। इसके बाद है आपके जो क्लाइंट्स के रिव्यू आएंगे ना, वो आपको यहाँ पे स्लाइडर में कैसे दिखाना है, जो मैंने यहाँ पे बना रखा है, ठीक है। तो ये देखिए चलते हैं यहाँ पे सबसे पहले इस सेक्शन को बनाने के लिए। तो यहाँ आएंगे, यहाँ आने के बाद में मैं सबसे पहले इसको करूंगा मिनिमाइज, ओके, एंड फिर उसके बाद में यहाँ पे सो आपको यहाँ पे क्या करना होगा, सेक्शन लेना होगा, क्लास लेंगे हम, टेस्टिमोनियल बना रहे हैं गाइस, ध्यान रखिएगा हम, तो यहाँ पे टेस्टिमोनियल सेक्शन कर देंगे इसका नाम, ओके। एंड then इसके बाद में यहाँ पे क्या करना है, आपको कंटेनर लेना होगा, ये देखिए कंटेनर। इस कंटेनर के बाद में आपको यहाँ पे रो देखने को मिलेगी, रो लेंगे एंड रो पे हम क्या करेंगे, पैडिंग दे देंगे कि बॉटम से वो स्पेस रहे हमारे पास में, ओके। यहाँ पे जो हमें टाइटल लिखना है और टेक्स्ट लिखना है पैराग्राफ का, वो हमारे पास में ऑलरेडी होगा, तो यहां से करेंगे इसको कॉपी, ये देखिए यहां से कॉपी करना है, कट नहीं करना, कॉपी करेंगे एंड यहां कर देंगे पेस्ट, ठीक है। इतनी चीज को मैंने यहाँ पे क्या कर दिया, पेस्ट। पेस्ट करने पे यहाँ देखिए क्या करा मैंने, एक डिव लिया, col twelve text centre, जिससे कि सारा टेक्स्ट आपका सेंटर में रहेगा, H2 and P और सेम क्लासेस, ध्यान रखिएगा जो प्रीवियस वाले में दी है ना मैंने, वही सेम क्लासेस। इसके बाद आपको क्या करना है, करूंगा मैं सेव। चलेंगे यहाँ पे, यहाँ पे आने के बाद आप देखेंगे तो देखिए ये सारी चीजें इसलिए पॉसिबल है ना इतनी जल्दी जल्दी, क्योंकि मैंने पहले वाले पार्ट में आपको प्री डिफाइंड जो क्लासेस बताई थी ना गाइस, उसकी वजह से, ध्यान रखिएगा। अब यहाँ चलेंगे Bootstrap की साइट पे, तो Bootstrap की साइट पे चलेंगे जब हम, तो यहाँ पे देखिए 5.2 का भी वर्जन आ गया, इसके बारे में मैं वीडियो बनाऊंगा एक बहुत जल्द। अब यहाँ पे क्या करना है आपको, कैरोसेल को यूज करना है, तो यहाँ पे क्या करना है आपको, कौन सा कैरोसेल चाहिए आपको, तो यहाँ चलेंगे नीचे। यहाँ पे आने के बाद में आपके पास में ऑप्शंस मिलते हैं कि लाइक इस तरीके से, जो कि आपको डॉटेड दिख रहे हैं, यहाँ पे आपको दिख भी रहा होगा, एंड यहाँ पे कुछ अलग तरीके की भी है। तो मैं क्या करता हूं, अभी मैं इस वाले को ले लेता हूं, करता हूं यहाँ से कॉपी। कॉपी करने के बाद में अब आपको यहाँ पे करना कैसे, इस चीज को समझिए पहले, ठीक है। एक नई रो लेंगे बेसिकली आप यहाँ पे, जस्टिफाई कंटेंट सेंटर आएगा, बिटवीन नहीं आएगा आपका, जिससे कि सारा का सारा सेंटर में रहेगा वो पार्ट आपका, ओके। इसके बाद में आपको क्या करना है, कॉल एक्सेल 8 करना है आपको, कॉल एम डी 10 करना है आपको, ठीक है, इतनी ही चीज। इसके बाद में मैं यहां कर दूंगा पेस्ट, पेस्ट कर दिया मैंने। पेस्ट करने के बाद में आपको मैं दिखाऊं इनपुट, तो यहाँ पे देखिए आउटपुट दिखाऊं, मैं यहाँ करूंगा सेव। सेव करने के बाद यहाँ चलूं तो यहाँ पे आपका स्लाइडर बना नहीं है अभी, ध्यान रखिएगा। क्यों? क्योंकि अभी उसके अंदर और भी चीजें आएंगी। तो देखिए कौन कौन सी चीजें आपको लिखनी होंगी, तो यहाँ चलेंगे सबसे पहले। तो यहाँ सबसे पहले आने के बाद में आपके पास में ये क्लासेस है, ये हमें डॉटेड चाहिए चीजें, ध्यान रखिएगा। तीन होते हैं हमारे पास में डॉटेड, जो नीचे आपको नेविगेटर मिल रहा है ना, वो यही है, 1 2 3 4, ओके। इसके बाद में एक्टिव वाला आपके सामने है यहाँ पे। अब क्या करना होगा, ये जो इमेज दे रखी है ना इन्होंने, ये नहीं चाहिए अभी हमें। अब यहाँ पे देखिए किस तरीके से आप इसको मेंटेन करेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले आप यहाँ लेंगे क्लास, क्लास के बाद में आपका डी एस एम फ्लेक्स लेना है आपको, एस एम तक ये फ्लेक्स रहेगा, उसके बाद नहीं रहेगा, ध्यान रखिएगा, रो आ जाएगा आपका। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे क्लास लेनी है आपको, ओके, प्रोफाइल Profile box col S M five, ये चीज मैंने यहाँ मेंशन कर दी। इसके बाद में यहाँ पे इमेज लेना है आपको, एस आर सी है आपका यहाँ पे dot slash images testimonial folder के अंदर चलेंगे हम, देन उसके बाद में वन, ये चीज हमने यहाँ पे मेंशन कर दी। इसके बाद में जो Bootstrap हमें देता है क्लास, वो यहाँ पे मेंशन करनी है हमें फ्लूइड वाली, ये देखिए ये चीज हमने यहाँ पे मेंशन कर दी। अब इसके बाद में ये तो हो गया आपका फाइव के लिए, इसके बाद जो सेवन बचता है वो भी तो है, तो यहाँ पे क्या करेंगे हम, यहाँ पे कॉल एस एम सेवन, इतनी चीज ले ली मैंने। इसके बाद में आपको क्या करना है, यहाँ पे एक और डिव लेना है, ठीक है। इससे पहले हम क्या करते हैं, यहाँ पे एक कार्ड ले लेते हैं, ओके, एक डिव बचेगा हमारा। तो इसके बाद यहाँ पे आएंगे, यहाँ पे हम बॉक्स करेंगे, ठीक है, डिस्क्रिप्शन से रिलेटेड है, तो यहाँ पे जो कंटेंट हमें चाहिए वो ऑलरेडी नोटपैड पे है हमारे पास में, तो यहाँ चलेंगे। यहाँ पे आने के बाद में अब क्या करेंगे, यहाँ से करूंगा मैं कॉपी, कॉपी करने के बाद में मैं यहाँ पे कर दूंगा इसको रिप्लेस। तो देखिए यहाँ पे मैंने क्या यूज करा, यहाँ मैंने पी लिया, पी के बाद मैंने एक डिव लिया, देन इमेज। समझिए कैसे कैसे, तो ये इटैलिक करने की क्लास हमें Bootstrap 5 देता है, वो मैंने यहाँ पे यूज करी है। डिव पे मैंने यहाँ पे बॉटम, डिव पे मैंने margin top and bottom use कर रखा है यहाँ पे। एंड यहाँ पे आपका टेक्स्ट वाइप जो आपका हैप्पी कस्टमर लिखा हुआ दिखेगा ना, और इमेज, ये कोट्स वाली जो इमेज देखी ना येलो कलर की आपने, वो इससे ही आ रही है आपकी। एंड उसके अंदर मैंने फ्लोट एंड कर रखा है, जिसकी वजह से वो आपको विजिबल हो भी रहा है वहां पे। तो ये चीज मैंने यहाँ पे बना दिया, ठीक है। अब इसके बाद में ये तो हो गया आपका एक कार्ड, ओके। अगर मैं यहां से इसको कर दूं डिलीट बाकी को, तो और मैं यहां पे कर दूं इसको पेस्ट, देखिए पेस्ट करने के बाद मेरे को बस यहां से एक्टिव हटाना होगा, क्योंकि कोई एक एक्टिव कर सकते हैं हम, तो मैं इसमें से ये हटा देता हूं, ये देखिए, ओके, ये चीज मैंने कर दी यहाँ पे। और बाकी सब कुछ सेम रखते हैं हम, कोई एक्स्ट्रा कंटेंट हमारे पास में है नहीं, ओके। यहाँ चलते हैं, यहाँ पे आते हैं, यहाँ पे आने के बाद देखेंगे तो देखिए कुछ इस तरीके से आपको दिख रहा है, बट अभी वैसा लुक एंड फील नहीं आया जैसा मैंने आपको दिखाया था। तो अब आपको करना क्या होगा यहाँ पे, तो यहाँ पे सबसे पहले हम क्या करेंगे, चलेंगे यहाँ पे, यहाँ पे आने के बाद जो एक क्लास बनाई थी ना मैंने, इसको करूंगा कॉपी, यहाँ पे आ जाएंगे हम। यहाँ पे आने के बाद सबसे पहले इस क्लास को करूंगा पेस्ट, पेस्ट करने के बाद में बैकग्राउंड कलर वेयर लेंगे हम, लाइट कलर हमारे पास में है वो ले लेंगे, एंड पैडिंग हम देंगे यहाँ पे आपका एट आर एम का बॉटम से। करूंगा सेव, सेव करने के बाद यहाँ चलेंगे तो यहाँ पे आने के बाद देखेंगे तो देखिए अब आपको थोड़ा बहुत लुक एंड फील आने लगेगा जैसे जैसे हम इसके अंदर काम करते चलेंगे। अब इसके बाद में आपको क्या करना है, ये क्लास हमारे पास में है, इसके बाद में इंडिकेटर वाली क्लास जो होती है ना हमारी, ये Bootstrap की कैरोसेल इंडिकेटर, इसको करूंगा कॉपी, देन यहाँ पे इसके बाद में इसके अंदर हमें क्या करना होगा, बॉटम से इसको देना होगा आपका सिक्स आर एम का कि विजिबल हो। इतनी चीज को करूंगा सेव, यहां चलेंगे, यहां पे आपको ये व्हाइट कलर में विजिबल हो भी रहा होगा, ओके। तो यहाँ पे चलने के बाद आने के बाद देखेंगे आप यहाँ पे, तो ये आपको व्हाइट कलर में यहाँ पे विजिबल हो भी रहा होगा, देखिए, ओके, एंड वर्किंग भी है। अब इसके बाद में क्या करना होगा आपको, इसी के अंदर ये चीज ना बटन से बनती है, तो बटन को थोड़ा सा मॉडिफिकेशन करना होगा आपको। तो मैं बटन लूंगा डायरेक्ट, बैकग्राउंड लूंगा मैं, कलर वेयर करूंगा मैं, डार्क कलर लूंगा मैं सबसे पहले। डार्क कलर लिया मैंने, डार्क कलर लेने के बाद में फिर विड्थ ले लूंगा मैं, देन इसके बाद में आपकी हाइट, हाइट में भी सेम चीज, क्योंकि विड्थ एंड हाइट सेम होगी तभी उसके बाद में ये चीज रेडियस में बनती है। ये देखिए इतनी चीज को करूंगा सेव, चलूंगा मैं यहाँ पे, यहाँ पे आने के बाद देखेंगे तो देखिए आपका सर्कल बन चुका है ये। ओके, अब इसके बाद में क्या करना है आपको, यहाँ पे, यहाँ पे अब हमें चाहिए आपका कार्ड वाला सेक्शन, जो मैंने ये व्हाइट कलर में रखा हुआ है ना आपका, इस चीज को करना है हमें। तो देखिए कैसे, तो यहाँ पे सबसे पहले आपका testimonial section dot card, card के पास आने के बाद में आप यहाँ पे क्या करेंगे, बैकग्राउंड यूआरएल, इस यूआरएल पे आपको क्या देना है, इमेज चाहिए हमें सबसे पहले तो इमेज, ठीक है, और ये इमेज होगी आपके टेस्टिमोनियल बीजी, ये चीज हमने यहाँ मेंशन करी। देन इसके बाद में बैकग्राउंड साइज होगा आपका कवर बैकग्राउंड, ठीक है, नो रिपीट, देन इसके बाद में सेंटर, ये सारी की सारी चीजें हमने यहाँ पे मेंशन कर दी। इसके बाद में आप क्या करेंगे, टेक्स्ट लाइन राइट कर देंगे, जिससे कि सारा का कुछ कंटेंट आपका राइट में रहेगा। इसके बाद में आपको क्या करना है, यहाँ पे पैडिंग लेनी है, और ये होगी आपकी पैडिंग चारों तरफ से, देखिए कैसे देते हैं, यहाँ पे आपकी और यहाँ पे जीरो लास्ट, ठीक है, इट मीन्स कि लेफ्ट से जीरो है आपकी। एंड इसके बाद है आपका बॉर्डर रेडियस 0.5 आरईएम का, देन 0.5 आरईएम का, देन जीरो, ठीक है, कुछ इस तरीके से भी दे सकते हैं। एंड देन है इसके बाद बॉर्डर 0.1 आरईएम, सॉलिड, एंड देन इसके बाद में ट्रांसपेरेंट। इतनी चीज कार्ड के लिए, इतनी चीज को करूंगा सेव एंड सेव करके चलेंगे यहाँ पे, तो यहाँ पे आपको कलर देखने को मिलेगा किस तरीके से यहाँ पे ये कलर आ चुका है। ओके, और सारा कंटेंट आपको यहाँ पे राइट हैंड साइड में दिख भी रहा होगा। अब क्या करना है आपको, इसके बाद में नेक्स्ट यहाँ पे आपका टेस्टिमोनियल सेक्शन, देन इसके बाद में मैंने इसके अंदर प्रोफाइल बॉक्स करके बनाया था। ओके, तो उस पर क्या करना है आपको, पैडिंग लेनी है आपको 1.875 आरईएम हो जाएगा पहली चीज आपकी यहाँ पे। देन इसके बाद में बैकग्राउंड कलर, कलर में आप क्या करेंगे यहाँ पे डार्क कलर, ये देखिए ये चीज हो गई आपकी मेंशन। फिर बॉर्डर रेडियस आएगी आपकी यहाँ पे डॉट फाइव आर एम का होगा, zero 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 dot five R M. इतनी चीज को करूंगा सेव एंड सेव करके यहाँ पे चलूंगा तो यहाँ पे आपको इमेज देखने को मिलेगी, ये देखिए, ठीक है। बट अभी थोड़ा सा उनका क्या है कि इक्वल नहीं है वो चीजें, तो कैसे होंगी इक्वल देखिए। तो यहाँ पे इमेज टैग जो होगा ना इसके अंदर वो डायरेक्ट लूंगा मैं, बॉर्डर रेडियस लूंगा मैं यहाँ पे 0.25 आरईएम का होगा यहाँ पे 3.125 आरईएम। इसके बाद मैं विड्थ लूंगा यहाँ पे, विड्थ कर दूंगा 100%, हाइट कर दूंगा मैं 100% एंड मैं इसके साथ लूंगा आपका ऑब्जेक्ट फिट, ठीक है, कवर, जिससे कि वो एरिया पूरा कवर कर सके इमेज के लिए। करूंगा सेव, सेव करने के बाद यहां चलूंगा तो यहां पे आने के बाद आप देखेंगे तो देखिए दोनों तरफ से रेडियस हो गया, बट दो तरफ से नहीं हुआ, ठीक है। अब यहाँ पे इसका लुक एंड फील देख रहे हैं आप किस तरीके से आ रहा है आपका। अब क्या करना है आपको इसके बाद में, अब एक लास्ट जो आपका यहाँ पे बचता है वो है आपका यहाँ पे सेक्शन लेंगे सबसे पहले। एंड मैंने यहाँ पे एक और ली थी क्लास जिसका नाम था ये डिस्क्रिप्शन से आपका शॉर्ट फॉर्म में, मैं करूंगा आपका लेफ्ट से पैडिंग दे दूंगा आपका 2 पॉइंट। सो यहाँ पे हमने पैडिंग दे दी, इसको करूंगा मैं सेव एंड सेव करने के बाद यहाँ चलेंगे तो देखिए आपको थोड़ा पैडिंग देखने को मिलेगी भी। अब इसके बाद करना क्या है, इसको करना है टेस्ट, तो करेंगे इंस्पेक्ट, चलेंगे इसको मोबाइल रिस्पॉन्सिव लेके, ठीक है। ये देखिए अब एक चीज देख रहे हैं आप, यहाँ पे नेक्स्ट एंड प्रीवियस का बटन भी देखने को मिल रहा है, बट हमें तो ये चाहिए नहीं था। तो देखिए इसको कैसे हटा सकते हैं आप, नीचे चलेंगे हम, जो मैं यहाँ से कॉपी करके आया था ना, मैं इसको यहाँ से करूंगा, इसको कर दूंगा डिलीट, करूंगा सेव, यहाँ चलेंगे, यहाँ पे आने के बाद देखिए स्लाइडर रह जाएगा आपका डॉट्स के साथ में। ओके, इसके बाद चलेंगे इसको रिस्पॉन्सिव लेते हुए, ये देखिए यहाँ पे मैंने इसको रिस्पॉन्सिव, यहाँ पे आ गए हम, एक के नीचे एक आगे चीजें, यहाँ पे रिस्पॉन्सिव, ये देखिए। ओके, प्रॉपरली आपका रिस्पॉन्सिव है, जितनी भी चीजें हम बना रहे हैं ना हमें लिखने की नीड ही नहीं पड़ रही है। देख रहे हैं आप किस तरीके से लिखा जाता है, कितनी कम CSS में चीजें बनाई है यहाँ पे हमने। तो ये वाला पार्ट भी आपका बन गया होम पेज के अंदर। अब इसके बाद में हमारा गैलरी बचता है, गैलरी के बाद में लास्ट हमारा यहाँ पे फुटर। ओके, तो गैलरी देखिए इस वाली गैलरी को किस तरीके से बनाना है हमें, तो यहाँ चलेंगे हम अपने एडिटर पे। ओके, एडिटर पे आने के बाद में सबसे पहले मैं इसको करूंगा मिनिमाइज। सो यहाँ पे आने के बाद में सबसे पहले आप यहाँ पे लेंगे क्लास, क्लास होगी आपकी यहाँ पे, क्लास में आपका गैलरी अंडरस्कोर सेक्शन जैसे हम बनाते हुए आ रहे हैं। और इसी पे हमने लाइब्रेरी के लिए मैंने आपको बताया था ना, जो प्रीवियस वाले वीडियो में हमने लाइब्रेरी ली थी आपकी, कौन सी लाइब्रेरी थी आपकी, लोकेश की। ओके, वो किस लिए ली थी हमने, लाइट बॉक्स के लिए। देखिए किस तरीके से उसको यूज करते हैं वो भी मैं इसी वाले सेक्शन पे बताऊंगा आपको। रो ले लूंगा मैं यहाँ पे आपका, ओके रो लिया मैंने, एंड then इसके बाद है आपका again div col text center PB5, ये चीज हो गई मेंशन। इसके बाद जो इसका जो इसका कंटेंट है वो हमारे पास में नोटपैड पे अवेलेबल है। हम क्या करेंगे, यहाँ चलेंगे, यहाँ से करेंगे इसको कॉपी, ठीक है, ये देखिए कॉपी करना है इसको एंड यहाँ कर देंगे इसको paste, that's it. And classes तो सेम चल ही रही हैं क्योंकि हम पूरा का पूरा डिजाइन कॉन्सेप्ट ही उसी पे है। ओके, यहाँ चलेंगे, यहाँ पे आने के बाद देखेंगे तो देखिए आवर गैलरी एंड नीचे उसकी लाइन। अब इसके बाद में देखिए उस लोकेश वाली लाइब्रेरी को किस तरीके से यूज करना है ना वो समझिए। तो मैं इस रो के बाहर नहीं आएंगे अभी, ये मैं आपको रो एंटर मार के इसलिए दिखा रहा हूं कि स्पेस दिख रहा होगा आपको, आप समझिए कैसे। ये आपका ये यहाँ पे, इसके जस्ट यहाँ पे आ जाना है आपको, एक एंटर मारा मैंने, एक क्लास लूंगा मैं, यहाँ पे क्लास जो होगी वो होगी आपकी एसएम पे सिक्स होगी, बट एलजी पे फोर होनी चाहिए एंड स्पेस आपका फोर रहेगा सब कार्ड के बीच में। देखिए एंड यहाँ पे एचआरएफ को सबसे पहले आपको डिफाइन करना होता है। इसके बाद में आप इमेजेस लेते हैं, इमेजेस स्लैश, उसके बाद में मेरे पास में गैलरी फोल्डर है, उसके बाद में वन। आप समझेंगे आप यहाँ पे मैंने, आपने आज तक देखा होगा इसमें हम लिंक देते हैं, कुछ भी देते हैं, बट मैं यहाँ पे इसको क्यों दे रहा हूं तो देखिए मैं भी आपको दिखाता हूं। और फिर एक एट्रीब्यूट पास करना होगा हमें, जब आप लोकेश लाइब्रेरी यूज करते हैं ना तो उसमें एक एट्रीब्यूट होता है हमारा, तो मैं यहाँ पे एट्रीब्यूट पास कर रहा हूं data light box image and then उसकी पे आपका डेटा टाइटल करके होता है, तो मैं टाइटल में यहाँ पे लिख देता हूं आपका लेमन से रिलेटेड ही चीजें हम कर रहे हैं, तो यहाँ पे ये देखिए, ओके, ये चीज हमने यहाँ पे रख दिया। इसके बाद में आपको क्या करना होता है, वही सेम जैसे इमेज टैग आप यूज करते हैं वही करना है आपको, इमेजेस स्लैश, उसके बाद में आपका गैलरी, गैलरी के बाद में जी वन, पहली इमेज जो है आपकी वो, एंड इसके साथ में आपको क्या करना है, इमेज जो हमें देता है इमेज फ्लूइड करके वो क्लास, एंड राउंडेड थ्री, ये सब Bootstrap की क्लास है, हमारी कुछ भी नहीं। इतनी चीज को करूंगा सेव, एंड सेव करने के बाद यहां चलूं, यहां पे आने के बाद आपको दिख भी रहा होगा, तो देखिए आपका यहाँ पे बन चुका है कार्ड। जैसे ही मैं इस पे क्लिक करूंगा ना, क्लिक करने के बाद देखिए सबसे पहले लेमन आपको दिख रहा होगा टाइटल जो मैंने वहां पे दिया, जो आपको रखना है वो रख सकते हैं। क्रॉस का आइकन आ गया आपका ये, और ये सारी की सारी चीजें। अब ये देखिए क्रॉस का आइकन, नेक्स्ट प्रीवियस का आइकन, ये आपका प्लगइन कैसे उठाता है, क्योंकि ये इसलिए उठाता है, अगर मैं आपको दिखाऊं इमेजेस के अंदर, तो ये इमेजेस के अंदर मैंने यहाँ पे इसको डाल रखा है। जब भी कभी आप वो लोकेश की जो फाइल मैंने प्रीवियस वाले में आपको बताई थी ना डाउनलोड करने के लिए, वो डाउनलोड करेंगे ना, डाउनलोड करके वो प्लगइन के अंदर आपको ये सारी चीजें मिलेंगी। तो आपको बस कुछ नहीं करना, इमेजेस फोल्डर बनाना है एक, उसके अंदर आपको नेक्स्ट प्रीवियस एंड आपका कैंसिल क्लोज इनके बस आपको आइकन रख देने, वो अपने आप वहां पे पिक कर लेंगे, दैट्स इट, ओके. तो ये चीज हो गई आपकी। अब क्या करना है हमें, अब इसी के अंदर हमें चीजें बनानी है, तो मैं क्या करूंगा, करूंगा कॉपी पेस्ट एंड यहाँ पे बस चेंज करता चलूंगा। अब आप देख रहे हैं कि वो एचआरएफ की जगह में आप लिंक देते थे, बट मैंने यहाँ पे इमेज दी, क्यों दी, क्योंकि वो क्लिक करके गेट करता है चीजें, उसके बाद में फिर वो आपको ओपन करके पॉपअप दे रहा है वहां पे। अब मैं यहाँ पे फोर कर दूंगा एंड इसके बाद फिर पेस्ट करेंगे, देन फाइव, क्योंकि टोटल हमारे पास में सिक्स है, आपको जितने रखने हैं वो आप रख सकते हैं, बट मैं आपको ये प्लगइन किस तरीके से यूज होता है, कितना ईजी है, वो मैं आपको बता रहा हूँ। यहाँ पे मैंने इस चीज को करा सेव, चलूंगा मैं यहाँ पे, यहाँ पे आने के बाद आप देखेंगे तो देखिए यहाँ पे ये गलती हो गई, क्यों, एक के नीचे एक आ रही है चीजें। अब अब ये क्यों आ रही है एक के नीचे एक यहाँ पे चीजें, क्योंकि मैंने यहाँ पे एंकर को ही मैंने यहाँ पे वो कर दिया है, ठीक है। तो अब मैं क्या करूंगा यहाँ पे सबसे पहले, सो मैं यहाँ पे करूंगा इस डिव को कॉपी और जितने भी अभी हमने कॉपी पेस्ट करे ना इनको कर दूंगा डिलीट, ठीक है। और वन बाय वन करते चलेंगे डिलीट, जिससे कि हमें पता रहे। आपको बस कुछ नहीं करना, जैसे मैं कर रहा हूं वैसे ही आपको भी करना है, ध्यान रखिएगा। ये देखिए तीसरे नंबर का आ गया, अब अब फोर्थ नंबर का हमें चाहिए, तो हम क्या करेंगे यहां से इसको करेंगे यहां से डिलीट, यहां पे कर दूंगा मैं पेस्ट, ठीक है। फिफ्थ नंबर का हमें हमें चाहिए, अब यहाँ पे ऊपर के सारे डिलीट, फिफ्थ आ गया हमारा। अब चाहिए हमें सिक्स, तो ऊपर के सारे डिलीट। ये देखिए six, fifth, fourth, third and then उसके बाद सेकंड एंड फर्स्ट, ये सारे के सारे हमारे यहाँ पे इमेजेस आ चुके हैं। इसके बाद चलेंगे यहाँ पे, यहाँ पे आने के बाद आप देखेंगे तो देखिए कुछ इस तरीके से आपको देखने को मिल रहा है, बट यहाँ पे कुछ मिस्टेक हुई है हमारी, जो कि हमारी फिफ्थ नंबर वाली। तो देखिए फिफ्थ नंबर पे हमारे पास में ये मिल रहा है हमें, और यहाँ पे जो इमेज यूज हो रही है वो है जी फाइव, ओके।
अब ये G5 का थोड़ा सा हमारा क्या है कि हाइट कम आ रही है बाकी की इमेजेस की वजह से, तो देख लेते हैं इसको क्यों आ रही है। यहाँ पे ये डिव है हमारा, डिव क्लोज हो गया हमारा। इसके बाद यहाँ चलेंगे, यहाँ पे आने के बाद देखेंगे इसको तो इसकी कितनी हाइट बनती है। तो ये यहाँ पे जो हाइट कम आ रही है इसके लिए थोड़ा सा लिखेंगे CSS। तो चलेंगे यहाँ पे, यहाँ पे आएंगे ऊपर, करेंगे कॉपी। कॉपी करने के बाद में यहाँ पे आएंगे, यहाँ पे आपको क्या करना है, देखिए किस तरीके से आप उसको मैनेज कर सकते हैं ना हाइट को। ये देखिए सबसे पहले विड्थ 100% लेनी है आपको, हाइट आपको 100% लेनी है आपको, ठीक है। फिर अभी मैंने आपको ऑब्जेक्ट फिट कवर बताया था, करेंगे सेव, चलेंगे यहाँ पे, यहाँ पे आने के बाद देखेंगे तो देखिए सारी इमेजेस कवर हो चुकी हैं और बिल्कुल एक्यूरेट। किस, किसी भी इमेज पे आप कर लें क्लिक, क्लिक करने के बाद नाम आएगा आपका, नीचे नंबर आ रहा है, कितनी टोटल ऑफ नंबर इमेजेस है। यहाँ पे नेक्स्ट का देखिए आइकन आपको देखने को मिल रहा है, लोडर आ रहा है आपका। ये सारे के सारे इमेजेस कैसे मिल रही हैं मैंने आपको बताया, वो जब आप प्लगइन डाउनलोड करेंगे उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिलेगा, वहां से आप कर सकते हैं। देखिए प्रॉपरली चल भी रहा है आपका, क्लोज भी चल रहा है आपका। तो ये आपका रिस्पॉन्सिव भी टेस्ट करते हैं, इसको बन चुका है आपका। तो इसको रिस्पॉन्सिव देखिए किस तरीके से टेस्ट करना है। इसको लेके चलेंगे, यहाँ पे एक्यूरेट है, यहाँ पे आते हैं, यहाँ पे आपके दो दो हो गए और थोड़ा छोटा लेके चलते हैं। ये देखिए यहाँ पे आने के बाद में एक एक हो चुके हैं। ऐसा नहीं है कि आपका मोबाइल पे काम नहीं करेगा, ये मोबाइल पे भी काम करेगा। ये देखिए, देखा आपने किस तरीके से एनिमेट हुआ ये, ये देखिए यहाँ चलते हैं, यहाँ पे करते हैं क्लिक, ओके। तो ये सारी की सारी चीजें यहाँ पे बन चुकी हैं, ओके, जो मैंने आपको यहाँ पे दिखाई। अब इसके बाद में यहाँ पे नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट मैंने यहाँ पे आपको बताया अभी कि फुटर बनाना है हमें। तो यहाँ पे आप चलते हैं यहाँ पे फुटर बनाने के लिए, तो यहाँ चलते हैं अपने एडिटर पे, एडिटर पे आते हैं। पहले मैं इसको कर लेता हूँ मिनिमाइज, ओके। तो यहाँ फुटर पे आते हैं। सो फुटर पे आने के बाद में आपको सबसे पहले यहाँ पे एक सेक्शन लेना होगा। यहाँ पे क्लास लेंगे आप फुटर रैपर करके, ठीक है। एम टी थ्री स्पेस के लिए कर रहे हैं, ध्यान रखिएगा, बट एम डी के ऊपर नहीं होना चाहिए, मोबाइल के लिए ही रहेगा ये, ओके। इसके बाद में आपको क्लास लेना है डिव पे कंटेनर, देन इसके बाद में यहाँ पे फाइव एल जी जीरो, ठीक है। ये भी आपका एल जी के ऊपर नहीं दिखेगा, फोन पे दिखेगा। इसके बाद में अब आपको क्या करना है, यहाँ पे लेना है रो, रो लिया मैंने। रो लेने के बाद में यहाँ पे क्लास है आपके पास में, देन इसके बाद में अब आपको क्या करना है, यहाँ पे कॉल एल जी थ्री, देखिए किस तरीके से डिवाइड करना है आपको। देखिए एस एम पे आने के बाद में ये चीज सिक्स हो जानी चाहिए, स्पेस फाइव रहेगा आपका, बट किसके लिए, मोबाइल के लिए, तो एल जी के ऊपर नहीं दिखेगा स्पेस, देखिए इस तरीके से। और इसके अंदर का जो कंटेंट है वो ऑलरेडी नोटपैड पे है, तो हम क्या करेंगे, यहाँ से करेंगे इसको कॉपी। देखिए कैसे, सबसे पहले मैं इसको करूंगा कॉपी, कॉपी करने के बाद में मैं यहाँ कर दूंगा पेस्ट। पेस्ट करने के बाद समझिए चीजें कैसी हैं, मैंने यहां तक तो आपको बता दिया। एच फाइव है, इसके बाद में जो भी आपको टाइटल देना है वो यहाँ पे रख सकते हैं आप, ठीक है। अब यहाँ पे हमने यहाँ पे टाइटल कुछ और रखा हुआ है और जो हमारा नाम है वो कुछ और है, तो अगर आप चाहते हैं इसको चेंज करना तो देखिए ऐसे सिंपल, ओके।
इसके बाद है आपका पी, पी पे हमारा यहाँ पे क्या होगा, आपका एम बी फोर पैडिंग दे रहे हैं, P S zero it means कि आपका जीरो होना चाहिए पैडिंग लेफ्ट से। कंपनी डिटेल करके एक हमने यहाँ पे क्लास ले रखी है वो। इसके बाद एक और डिव होगा आपका, क्लास ले रहे हैं कॉन्टैक्ट इन्फो करके हम यहाँ पे रख रहे हैं उसको क्लास को। फिर उसके अंदर एक यूएल होगा, यूएल पे क्लास लिस्ट अनस्टाइल्ड जो कि Bootstrap की क्लास है। फिर उसके अंदर होगा आपका एल I, L I के अंदर आपका एंकर, एंकर के अंदर आपका फॉन्ट ऑसम। और ये फॉन्ट ऑसम कैसे मिलता है ये मैंने ऑलरेडी आपको प्रीवियस वाले में बता रखा है। मैंने आपका फोन, होम और आपका जीमेल से रिलेटेड मैंने यहाँ पे चीजें रखी हुई हैं। इतनी चीज को अगर मैं करूं सेव तो यहाँ पे चलूंगा मैं, यहाँ पे आने के बाद देखेंगे तो कुछ इस तरीके से आपको देखने को मिल रही है। इट मीन्स कि आपका टाइटल अभी आया ही नहीं। ये चीज किसके लिए हुई, ये चीज आपकी किसके फुटर के लिए हो रही है, ध्यान रखिए। यहाँ पे टाइटल की नीड नहीं है अभी, आएंगी चीजें कैसे आएंगी वो देखेंगे अभी आगे चल के। तो ये एक वाला सेक्शन हो गया आपका जो कि आपका एलजी पे तीन में था पार्ट में, ठीक है। अब उसके आगे भी तो है जो लिंक्स आपको बनाने वो कैसे बनेंगे, तो यहां पे आपको क्या करना होगा उसके लिए यहां पे आपको क्लास लेनी है कॉल एल जी थ्री। एस एम पे जाने के बाद में ये चीज भी सिक्स पे हो जानी चाहिए और फाइव रहेगा ही, जैसे में हमने सबके लिए रखा वही यहाँ पे भी रखेंगे। ये चीज हमने यहाँ मेंशन करी। इसके बाद इसके अंदर का कंटेंट भी नोटपैड पे अवेलेबल है, तो हम क्या करेंगे यहाँ आएंगे, यहाँ आने के बाद इसको करूंगा मैं कॉपी, यहां कर दूंगा पेस्ट, ठीक है। अब देखिए इसके बाद में करा क्या मैंने, यहाँ पे H5 लिया, H5 के बाद में यहाँ पे यूएल लिंक विजार्ड करके P0 it means की पैडिंग दे रहे हैं जो बाय डिफॉल्ट मिलता है ना यहाँ पे वो, LI, LI के A, A के बाद HREF, then उसके बाद में जो भी पेज आपको मेंशन करने हैं वो, तो मैं यहां मेंशन कर रहा हूं आपका about us, privacy policy, term and condition, product returns, wholesale policy, ये सारी की सारी चीजें मैंने यहाँ पे मेंशन कर दी। तो ये बन गया आपका। इसके बाद में मैं इसी को कॉपी करके एक और बना दूंगा, ये देखिए, ठीक है। इट मींस कि आपके कितने हो गए अब, ये ये हो गए आपके तीसरे वाला डिव, ठीक है। अभी हमारे पास में एक डिव और बनाने का स्पेस है, ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पे क्विक लिंक्स करके मैं इसकी हेडिंग चेंज कर देता हूं, बाकी नीचे की चीजें सेम रखते हैं क्योंकि बस मेरे को ये बताना है आपको, ओके। तो ये चीज हो गई आपकी। अब इसके बाद में यहाँ पे अब नेक्स्ट आपका क्या है, यहाँ पे एक और जो डिव आपको बनाना है उसके लिए भी same col L G three, col S M six, okay, M B five, M B L G zero, ये चीज हो गई आपकी। इसके बाद में इसके अंदर भी जो चीजें लानी है आपको वो न्यूज़ लेटर से रिलेटेड, इट मींस कि आपका इनपुट बटन और सोशल मीडिया आइकन्स, ये सारी चीजें आपको चाहिए। तो यहाँ पे अब देखेंगे नोटपैड पे, तो यहाँ पे आएंगे, यहाँ पे आने के बाद ये डिव हमने ऑलरेडी बना दिया। इसके बाद में ये वाला डिव है, इसको करूंगा मैं यहाँ से कॉपी, एंड कॉपी करने के बाद मैं यहाँ कर दूंगा पेस्ट, ठीक है। अब इस वाले डिव पे देखिए क्या है, H5 तो हम ले ही रहे हैं, सबके लिए कॉमन है, बट टेक्स्ट चेंज हो रहा है। डिव लेंगे एक, डिव पे हम फॉर्म ग्रुप करके रखेंगे, M B four it means कि आपका बॉटम से मार्जिन के लिए इनपुट ले रहे हैं, टाइप ईमेल रख रहे हैं हम, फॉर्म कंट्रोल जो कि Bootstrap की क्लास है, बीजी ट्रांसपेरेंट ये भी Bootstrap की क्लास है, ध्यान रखिएगा। प्लेस होल्डर पे इंटर योर ईमेल हेयर ये लिख दिया है हमने। बटन पे हम क्या कर रहे हैं, टाइप होगा आपका सबमिट, बीटीएन मेन बीटीएन, ये मेन बीटीएन आपको पता है हमने पूरे के पूरे टेम्पलेट में यूज करी है और यहाँ पे भी करेंगे इसको। फिर इसके बाद है आपका H5, फिर यहाँ पे लिख रहे हैं हम सोशल मीडिया से रिलेटेड, यूएल होगा आपका सोशल नेटवर्क करके एक क्लास हमारी होगी जिसको मॉडिफिकेशन में यूज करेंगे, D flex align item center P zero. फिर उसके बाद में आपका एल आई ए, ए के बाद आपका यहाँ पे आपका टैग जो कि आपको फॉन्ट ऑसम देता है वो हम फेसबुक, ट्विटर, लिंक्डइन और यूट्यूब के लिए यूज कर रहे हैं, ठीक है। तो ये चीज हो गई किसके लिए, ये हो गई आपकी जितने भी चार डिव थे ना, चार डिव के लिए हमने यहाँ पे इस चीज को यहाँ पे बना दिया, ठीक है। अब इसके बाद में ये जो कंटेनर हमने लिया था ना, इस कंटेनर को यहां से करेंगे मिनिमाइज, ठीक है। इसके बाद में यहाँ पे कॉपीराइट वाला सेक्शन चाहिए हमें, तो देखिए कॉपीराइट वाले सेक्शन के लिए कैसे हमें लिखना होता है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे लेंगे इसको कंटेनर, कंटेनर, ठीक है। कंटेनर आपका यहाँ पे क्या रहेगा, फुलिड रहेगा, ओके। फिर यहाँ पे एक क्लास होगी हमारी कॉपीराइट करके, कॉपीराइट सेक्शन कर लेते हैं इसको, ओके। ये देखिए इसके अंदर भी एक टेक्स्ट होता है हमारा, वो टेक्स्ट नोटपैड पे होगा हमारा। तो यहां से हम क्या करेंगे, इसको कर लूंगा मैं कॉपी, यहां कर दूंगा पेस्ट। तो एक पी लेना है आपको, कॉपीराइट लेना है। कॉपीराइट के बाद में यहाँ पे आपका ए रहेगा, एच आर ई एफ। यहाँ पे सिंबल यूज कर सकते हैं आप जिस तरह से मैं यूज कर रहा हूं, अदरवाइज आपको ये सिंबल चाहिए तो इसको यूनिकोड बोलते हैं। ये डब्ल्यू थ्री की वेबसाइट पे भी आपको इजीली मिल जाएगा। फिर इसके बाद में CODE4EDUCATION, all right reserved, ठीक है। इतनी चीज को करने के बाद करूंगा मैं सेव। यहां चलेंगे, यहां पे आने के बाद कुछ इस तरीके का आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। चीजें अभी इधर से उधर हो रखी हैं, बट इसको आपको एक्यूरेट करना पड़ेगा तभी जाके लुक एंड फील वैसा आएगा जैसे मैंने आपको दिखाया था। तो करना कैसे है, तो सबसे पहले इस क्लास को कॉपी करेंगे, यहां पे आएंगे, यहां पे आने के बाद में सबसे पहले मैं इसको करूंगा पेस्ट। पेस्ट करने के बाद में आपको क्या करना है, यहाँ पे बैकग्राउंड यूआरएल लेना है। इस यूआरएल के अंदर आपके पास में इमेजेस है, ठीक है, फुटर से रिलेटेड। तो मैं यहाँ पे इमेजेस स्लैश फुटर बीजी करके हमारे पास में फोल्डर है, इसके अंदर ये इमेज है, इसको मैं यहाँ पे कॉल करवा रहा हूँ, देखिए, ठीक है। इस तरीके से मैंने कॉल करवाया और जितनी भी चीज हमें लिखनी है ना वो यहां से मैं करूंगा कॉपी ऊपर से एंड यहां कर दूंगा पेस्ट। बट इसकी पोजीशन थोड़ी सी चेंज होगी, यहां से टॉप होगी एंड सेंटर होगी साथ में, एंड इसके साथ में पैडिंग भी आएगी आपकी 15 आरईएम की फर्स्ट, ठीक है। एंड बॉटम से भी आपकी थोड़ी ज्यादा ही आएगी यहाँ पे, तो यहाँ पे आएगी आपकी जीरो। ये देखिए हमें चाहिए ही नहीं, क्योंकि हमने देखा ना बाय डिफॉल्ट हमने सेक्शन के ऊपर पैडिंग टॉप एंड बॉटम दी है, बट ऊपर से तो हमने दी, तो हमें बॉटम नहीं चाहिए यहाँ पे। इसके बाद करेंगे इसको सेव, एंड सेव करने के बाद आपको दिखाऊं तो देखिए कुछ इस तरीके का आपका लुक एंड फील आया। अभी बैकग्राउंड इमेज आ चुकी है, बट अभी एक्यूरेट नहीं है वो प्रॉपरली। आप देखिए कैसे कैसे बदलेंगी चीजें। सबसे पहले आपका फुटर रैपर करके जो हमारे पास में क्लास है ये, इसको लेंगे, H5 को लेंगे। H5 को लेने के बाद में कलर आप लेंगे पहले तो आपको यहाँ पे व्हाइट बताना होगा टेक्स्ट को, ये देखिए व्हाइट। इसके बाद में फॉन्ट साइज होगा आपका 2.5 आरईएम का, ओके।
मार्जिन बॉटम होगा आपका 1.25 आरईएम। इतनी चीज को करूंगा सेव, यहां चलेंगे, यहां पे आने के बाद देखेंगे तो देखिए आपका कितना बोल्ड एंड निकल के आई ये चीज। इसके बाद में क्या करना है आपको, ये जो क्लास है हमारे पास में फुटर रैपर वाली क्लास, इसके यूएल के एलआई को डायरेक्ट लिखूंगा मैं, ध्यान रखिएगा। इसके मार्जिन बॉटम है ना जो, इस पे करना है 0.5 का सबसे पहले तो, ये देखिए गलत हो गया ना यहाँ पे, इस पे हाइफन रहेगा आपका और यहाँ पे आपका कॉलन रहेगा, ये रहेगा 0.5 आपका पहली चीज। एंड लिस्ट स्टाइल आपका नन रहेगा। ओके, ये चीज हमने यहाँ पे मेंशन कर दी। इतनी चीज को सेव करूं और यहाँ चलूं तो यहाँ पे आपको थोड़ा स्पेस तो देखने को मिला, बट अभी वो फॉन्ट छोटा है क्योंकि हमने आपको पता है ना वन आर एम मतलब हमने टेन पिक्सल ले रखा है, इसलिए वो छोटा दिख रहा है अभी आपको। ओके, अब आपको यहाँ पे क्या करना है, फुटर रैपर है आपका, ठीक है, तो यहाँ पे आपको क्या करना है, कंपनी डिटेल वाला जो मैंने बनाया था ना अभी आपका क्लास, तो उसको यहाँ पे ले लेंगे। फॉन्ट साइज आपको यहाँ पे क्या देना है, 1.4 आरईएम। इतनी चीज को दिया मैंने, करूंगा मैं सेव एंड सेव करने के बाद में यहाँ पे ये देखिए दिख भी नहीं रहा, ध्यान रखिएगा अभी दिख नहीं रहा, ठीक है, अब दिखेगा कैसे वो देखिएगा अभी। तो यहाँ पे आएंगे, यहाँ पे आने के बाद में footer wrapper dot contact info L I A ये हमने लिया। कलर, कलर में हम वेर लेंगे, वेर में हम क्या करेंगे, ग्रे है हमारे पास में पहली चीज, ये लिख लिया हमने। एंड फॉन्ट साइज हम यहाँ पे देंगे वो है 1.6 आरईएम का। इतनी चीज को लिया मैंने, करूंगा सेव एंड सेव करने के बाद में यहाँ पे आपको दिख रहा होगा तो देखिए अभी आपका क्या है कि बिल्कुल आपको एक्यूरेट नहीं दिख रही चीजें, बट इसके बाद में एक क्लास हमारे पास में और थी हमारे पास में, तो यहाँ पे अगर मैं इसको ओपन कर लूं डिव को, इसके बाद में लिंक विजार्ड करके हमारे पास में थी, मैं इसको करूंगा कॉपी, ठीक है। इसको कॉपी करने के बाद में फुटर रैपर फर्स्ट, देन इसके बाद में लिंक एल आई ए, इसको लिया मैंने, इसके बाद में फुटर, फुटर के बाद में पी, इन सबको ग्रुप कर दिया आपस में। तो ग्रुप में देखिए क्या क्या चीजें करनी है आपको, तो कलर देना होगा आपको सबसे पहले तो text grey, okay, font size होगा आपका यहाँ पे 1.65 आरईएम का। देन इसके बाद में आपका पैडिंग होगा, पैडिंग में आपका 1.5 आरईएम हो जाएगा। ओके, देखिए मिस्टेक, ये चीज हुई आपकी। पोजीशन रिलेटिव होगा आपका ये, ठीक है। इसके बाद होगा आपका transition all zero three S easy out and zero S, ये चीज मैंने यहां पे बता दिया। इसी चीज को मैं यहां से क्या करूंगा, आपका करूंगा कॉपी एंड वेबकिट में ही बता दूंगा। और ये किस लिए यूज होता है मैंने ऑलरेडी बता रखा है, सफारी एंड क्रोम के लिए। इतनी चीज को करूंगा सेव, सेव करने के बाद यहां चलूंगा तो यहां पे आने के बाद आपको आप विजिबल प्रॉपरली हो भी रहा है। अभी और चीजें बदलेंगी, कैसे बदलेंगी अभी मैं आपको दिखाऊंगा। अभी थोड़ी थोड़ी करते हुए चलते हैं पहले चीजों को। इसके बाद इसको लेता हूं, करता हूं कॉपी, करता हूं पेस्ट। बिफोर है आपका ये, बिफोर पे आपको क्या करना है, कंटेंट, ठीक है। तो देखिए किस तरीके से कंटेंट को उठाते हैं, तो एफ जीरो फाइव।
ये जो नंबर वो मिलता है ना, ये नंबर कहाँ से मिलता है मैं आपको बताऊंगा। फॉन्ट फैमिली फ्री में आप फॉन्ट ऑसम को, जो फ्री फॉन्ट ऑसम मिलता है ना आपको, वो कैसे आप इसको यूज कर सकते हैं वो मैं आपको बता रहा हूं, तो ध्यान से देखिएगा इस चीज को। ये देखिए यहाँ पे इसको लिया, फॉन्ट वेट है आपका 900, ठीक है, पोजीशन एब्सोल्यूट, ओके, लेफ्ट है आपका यहां से जीरो, देखिए 0.35 आरईएम कर देता हूं मैं इसको, नेगेटिव में नहीं ले जाते इसको। टॉप आपका रहेगा आपका 50% का, ये चीज हो गई आपकी। एंड ट्रांसफॉर्म स्केल नहीं होगा आपका, ट्रांसलेट आता है इसके अंदर एक ट्रांसलेट, और इसमें भी वाई को ही लेंगे बस, एक्स की नीड नहीं है हमें। एंड यहाँ पे इस चीज को मेंशन कर दिया, इतनी चीज को मेंशन कर दिया हमने। इसको मैं करूंगा यहां से कॉपी, देन वही वेबकिट क्यों करते हैं मैंने बताया अभी आपको। इसके बाद में ये चीज हो गई आपकी। इसके बाद में अब आपको क्या करना है, जैसी होवर होगा ना, ठीक है, जैसी होवर होगा तो मार्जिन लेफ्ट है ना जो आपका 0.25 आरईएम पहली चीज होगी। एंड कलर का ना टेक्स्ट बदल जाना चाहिए, देखिए जो टेक्स्ट का कलर है ना वो बदल जाना चाहिए, मैं उल्टा ही बोल रहा हूँ यहाँ पे। देखिए ये चीज कर दिया हमने, इसको करूंगा मैं सेव, एंड सेव करने के बाद में यहां देखेंगे तो देखिए दिख रहा है आपको ये ऑसम सा होवर इफेक्ट बन चुका है। देखिए कितना सिंपल है आपके लिए। अब इसके बाद में ये यहाँ पे सोशल मीडिया के जो आइकन्स हमने यूज करे ना, फेसबुक ये सब, इनको भी तो मॉडिफिकेशन करनी है। तो यहाँ पे फुटर रैपर जो है हमारे पास में वो लेंगे, देन इसके बाद में सोशल, सोशल के बाद में हमारे पास में नेटवर्क करके जो क्लास है ना इसको ले रहा हूं मैं, और ए ले रहा हूं इसके अंदर डायरेक्ट एंकर को। इसके बाद में विड्थ है ना जो 3.5 आरईएम का इसको मेंशन कर रहे हैं हम, हाइट इतनी ही जाएगी आपकी, ठीक है, लाइन हाइट आएगी आपकी यहाँ पे 3.2 आरईएम, थोड़ा सा कम रहेगी उससे, ठीक है। मार्जिन मेंशन कर रहा हूं मैं 0.5 आरईएम का यहाँ पे चारों तरफ से। डिस्प्ले इनलाइन ब्लॉक हो रहेगा आपका, ओके, बॉर्डर रहेगा आपका 1.25 आरईएम सॉलिड, देन इसके बाद में यहाँ पे टेक्स्ट ग्रे, ये चीज मेंशन करी। अब इसके बाद में नेक्स्ट इसके अंदर इसको कलर भी तो देना होगा, तो देखिए कलर के लिए मेरे पास में वेर, वेर मिला मेरे को। अब इस वेर पे करेंगे कैसे इस चीज को, वेर पे लेना होगा आपको सेम वही कलर जो बॉर्डर के लिए ले रहा हूं मैं वही इसको भी यूज कर रहा हूं, ध्यान रखिएगा। टेक्स्ट अलाइन हमारे पास में यहाँ पे रहेगा आपका centre, okay, border, border radius 100%, ये चीज हो गई। इसके बाद में आपका यहाँ पे आएगा ट्रांजिशन, ट्रांजिशन के अंदर ऑल 0.3, यहाँ पे क्यूब मिलती है हमें, ठीक है, ये देखिए यहाँ पे मैं आपको बता भी रहा हूं, ये चीज आपके सामने मिला आपको। इसके बाद में अब आपको यहाँ पे करना क्या है, 0.25, 0.45 कॉमा 0.0.5, ठीक है, कॉमा 0.335 कॉमा 1, ये चीज है आपके पास में। इस चीज को मैं यहां से करूंगा कॉपी और वेबकिट में डिफाइन कर दूंगा। वेबकिट किस लिए करते हैं बताया मैंने, ये चीज हो गई आपकी। अब इसके बाद में इसी क्लास को मैं करूंगा कॉपी, ठीक है। अभी कैसा दिखेगा अभी मैं आपको पहले यहाँ पे करता हूँ सेव, एंड यहाँ पे अगर आपको दिखाऊं तो देखिए अभी आपका क्या है कि यहाँ पे विजिबल नहीं हुआ। क्यों नहीं हुआ? आई थिंक हमने यहाँ पे हाँ नेटवर्क की स्पेलिंग ही गलत है, तो इसको करूंगा मैं सेव। यहाँ पे आऊंगा तो यहाँ पे आने के बाद दिखेगा तो देखिए आपका सोशल आइकन कुछ इस तरीके से दिख रहा है आपको। ओके, अब क्या करना है आपको, यहाँ पे आना है, होवर इफेक्ट भी तो बनाना है आपको। तो देखिए पहले इसको सही कर लेते हैं। तो होवर इफेक्ट में आपका होवर एंकर पे जब होवर होगा तब बैकग्राउंड कलर होगा आपके पास में, वेयर होगा आपके पास में, सेकेंडरी कलर जो है उसको लेंगे पहले तो, ठीक है। इसके बाद में आपको क्या करना है, बॉर्डर कलर लेना है, उसको भी तो बदलना है, तो यहाँ पे भी सेम सेकेंडरी कलर होगा आपके पास में। जो टेक्स्ट का कलर होने वाला है वो हो जाएगा आपका व्हाइट, ठीक है, व्हाइट रखते हैं, ग्रे नहीं, व्हाइट, ये चीज। इसके बाद में थोड़ा सा शेडो इंक्लूड करते हैं हम इसके अंदर, तो देखिए किस तरीके से करते हैं आप। तो 0.25 rem फर्स्ट, ठीक है, उससे पहले जीरो रख लेते हैं क्योंकि हमें ज्यादा नहीं चाहिए, थोड़ा सा ही चाहिए, ठीक है। 0.9375 rem का 0 RGB, इसके अंदर ब्लैक कलर को परसेंटेज में बताना होता है, देखिए 0 0 0 डिवाइडेड 10%, बस इतनी ही चीज। ओके, ये हमने यहाँ पे बता दिया। इसके बाद होगा आपका ट्रांसफॉर्म। अब ये ट्रांसफॉर्म क्या करेगा हमारा, थोड़ा सा ना अप करेगा। वाई जो होता है ना आपका ट्रांसलेट, वाई में ही थोड़ा सा ये नेगेटिव की तरफ जाएगा, 0.1.75 rem। ये देखिए, ये मैंने यहाँ पे मेंशन कर दिया। इतनी चीज को मेंशन करने के बाद में आपको मैं दिखाऊं आउटपुट, तो यहाँ पे आएंगे, यहाँ पे आने के बाद देखेंगे तो देखिए दिख रहा है आपको। अगर आपको ये फॉन्ट छोटे लग रहे हैं तो आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पे इस चीज को यहाँ पे देखिए 1.25 rem का बता सकते हैं। करूंगा मैं सेव एंड यहाँ पे आ जाएंगे तो देखिए थोड़ा सा बड़ा हो गया। अब आपको लुक एंड फील अच्छा दिख रहा है, ठीक है। तो ये आपके होवर इफेक्ट यहाँ पे कई बन गए। अब आपको थोड़ा सा ये जो इनपुट दिख रहा है ना कि आपका इनपुट वैसा नहीं दिख रहा है जैसा मैंने आपको दिखाया था, तो इसको भी थोड़ा सा करना पड़ेगा आपको। तो देखिए कैसे करेंगे, फुटर लेंगे आप, फुटर रैपर, फॉर्म कंट्रोल है ना जो क्लास आपकी Bootstrap वाली, उसको ही मॉडिफिकेशन करना होगा आपको, ठीक है। तो देखिए कैसे, फॉन्ट साइज 2 rem का ये चीज है हमारा। इसके बाद में हम क्या करेंगे, टेक्स्ट जो होगा ना हमारा वो व्हाइट होगा, ठीक है। इतनी चीज बताई, करूंगा मैं सेव, यहां पे आऊंगा मैं, यहां पे आने के बाद देखेंगे तो देखिए आपको विजिबल हो रहा है, बट अभी आप देखेंगे फोकस करने पे ना ब्लू कलर का आपका आउटलाइन आ रही है। इसको कैसे रिमूव करते हैं समझिए।
मैं करता हूं इसको कॉपी पेस्ट, फोकस मिलता है हमें इस पे, तो यहाँ पे आपका आउटलाइन जो रहेगा ना वो हो जाएगा आपका नन। ओके, ये चीज हो गई आपकी। देन बॉक्स शेडो होगा आपका यहाँ पे नन, ये भी हो गया आपका। बॉर्डर कलर वेयर सेकेंडरी, ठीक है, ये चीज हो गई आपकी। अब इसके बाद में मैं इसको करूंगा सेव, एंड सेव करके यहां चलेंगे तो देखिए जैसे मैं फोकस करूंगा ना तो ग्रीन कलर आपको दिख रहा होगा। तो इस तरीके से आप इसको चेंज कर सकते हैं। अब बात करते हैं यहाँ पे वो कॉपीराइट वाले की, जो नीचे एक और डिव बनाया ना हमने, उसको भी तो मॉडिफिकेशन करनी है। तो कॉपीराइट वाले सेक्शन को ले लेते हैं पहले, ठीक है। ये देखिए इसको ऐसे लेंगे, यहाँ पे आएंगे, बैकग्राउंड कलर लेंगे, वेयर हमारे पास में है ही ऑलरेडी, सेकेंडरी कलर को ले लेंगे जिससे कि फिल करने में आसानी हो। टेक्स्ट लाइन आपका सेंटर, मार्जिन आपका टॉप से क्या रहेगा फाइव आर एम. करेंगे सेव, चलेंगे यहाँ पे, यहाँ पे आने के बाद देखेंगे तो अभी कुछ ऐसा दिख रहा है आपको, ठीक है। बट अभी इसके बीच में भी स्पेस लाना होगा, देखिए कैसे। तो मैं ऊपर से ही पहले इसको कॉपी कर लेता हूं कि लिखने की नीड ना पड़े। पी, पी के बाद में आपको क्या करना है, मार्जिन टॉप आपका जीरो रहेगा पहली चीज। पैडिंग आपके पास में यहाँ पे थ्री आर एम होगी एंड जीरो कर देंगे इसको। लाइन हाइट जो मिलती है ना आपको वो जीरो रहेगी। इतनी चीज को करा मैंने, करूंगा मैं सेव। इसके बाद यहां पे आऊंगा मैं, यहां पे आने के बाद आप देखेंगे तो देखिए स्पेस अपने आप आ गया ना यहाँ पे। अब क्या करना है आपको, इसके अंदर एंकर जो यूज करा है ना हमने, उसका कलर चेंज करना है आपको। तो देखिए ए लिया मैंने, वेर, वेर पे आप क्या करेंगे, प्राइमरी टेक्स्ट आएगा आपका, ओके ठीक है। ये देखिए ये आपका क्या हुआ है कि वेरिएबल बाहर की तरफ चला गया, बट उसने अपने आप ले भी लिया है, ओके। फॉन्ट वेट को यहां पे कर देंगे 600। इतनी चीज बता दी, करूंगा मैं सेव, एंड सेव करने के बाद आप देखेंगे तो देखिए कितना लुक एंड फील आ चुका है। तो यहां पे आपका ये फुटर भी बन चुका है। अब इसके बाद में इसको रिस्पॉन्सिव टेस्ट करना है तो करेंगे इंस्पेक्ट। इंस्पेक्ट करने के बाद में यहाँ पे इसको पहले सबसे पहले टेस्ट करते हैं तो देखिए कुछ ऐसा दिख रहा है। यहाँ पे आते हैं, यहाँ पे एक के नीचे एक, एक्यूरेट है बिल्कुल। इसके बाद में यहाँ पे भी सही है, यहाँ पे आते हैं और यहाँ पे आपका कुछ इस तरीके से और छोटा लेके चलते हैं तो देखिए बिल्कुल एक्यूरेट। इट मींस कि आपका जो फुटर का डिजाइन था ना वो भी बन चुका है। तो ये मतलब है आपका कि आपका होम पेज जो मेरे को बनाना था ना, जो आपको मैंने डेमो दिखाया था, अगर मैं आपको एक बार और दिखाऊं तो देखिए ये फुटर था, ये आवर गैलरी, ये आपका स्लाइडर, बेस्ट प्रोडक्ट, अबाउट का थोड़ा सा पार्ट, ये कार्ड एंड ये बैनर एंड नेविगेशन, ये सारी के सारी चीजें हमने भी यहाँ पे कवर कर ली। इसके अंदर ये जो प्लगइन मैंने आपको बताया था ये भी चल रहा है आपका, तो यहाँ पे ये स्लाइडर भी चल रहा है आपका। फिर उसके बाद में प्रोडक्ट्स के भी यहाँ पे होवर इफेक्ट बना दिए, ये सारी चीजें हमने कर ली है। अब बारी रहती है इसके अंदर के पेजेस को कवर करने की, जितने पेजेस है ना ये सारे।
तो ये सारे के सारे पेजेस हम बनाएंगे अब नेक्स्ट वीडियो में, क्योंकि इस वीडियो को भी ज्यादा लंबा नहीं करते, इनफ है इसके अंदर की इतनी सारी चीजें हमने कवर कर ली हैं। आप ये सारी की सारी चीजों की प्रैक्टिस करें, कहीं पे भी आपको डाउट लगता है कमेंट सेक्शन में कमेंट करें गाइस। एंड गाइस जैसे मैंने पहले पार्ट में आपको कहा था, जितना ज्यादा हो सके इस वीडियो को सपोर्ट करें, लाइक करें, कमेंट करें एंड शेयर करें अपने ग्रुप में। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए till then bye bye guys.